नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे UGC NET हिंदी यूनिट आठ के अंतर्गत लगे हुए नाटक अंधेर नगरी के ऊपर, जो कि जिसका पूरा नाम है अंधेर नगरी चौपट राजा। रचना काल इसका है संवत उन्नीस सौ अड़तीस, यानी अगर हम इसको ईस्वी में कन्वर्ट करेंगे तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी आएगा। तो आप संवत में भी ध्यान में रखिए, बदलते हुए पैटर्न में हो सकता है कि ईस्वी में सवाल न पूछकर संवत में पूछ लिया जाए। तो अंधेर नगरी चौपट राजा, जिसको कि हम संक्षेप में अंधेर नगरी प्रहसन के तौर पर जानते हैं, हालांकि हमने इसको नाटक के रूप में बताया, लेकिन नाटक की ही एक विधा है प्रहसन, उसमें है और व्यंग्यात्मक शैली में ये पूरा प्रहसन लिखा गया है। रचना काल के बारे में हमने बात कर ली। इस पूरे वीडियो लेक्चर में हम इस प्रहसन के मूल पाठ का अध्ययन करेंगे, साथ में कठिन शब्दार्थों पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि परीक्षाओं में कठिन शब्दों से भी सवाल पूछे जा रहे हैं, वाक्य दे दिए जा रहे हैं, पंक्तियां दे दी जा रही हैं और उसमें कोई रेखांकित या फिर कठिन शब्द जो हैं उनके अर्थ को पूछ लिया जा रहा है। तो इस पूरे वीडियो लेक्चर में हम परीक्षा के दृष्टिकोण से हर पहलू से हम अध्ययन करने की कोशिश करेंगे और यही उम्मीद करेंगे कि आप सभी इस वीडियो लेक्चर में अंत तक बने रहेंगे। तो चलते हैं, बात करते हैं विस्तार से। उसके पहले हम आपको बता दें कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक पर चर्चा करते हुए नाटक के उद्देश्य की उन्होंने चर्चा की है और कुल पांच उद्देश्यों की बात उन्होंने की है, जिसमें कि हास्य, श्रृंगार, कौतुक, समाज संस्कार, देशवत्सलता, ये पांच उद्देश्य निर्धारित किए हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। और अगर आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को देखेंगे तो वहां पर इस तरीके से सवाल पूछा गया है कि निम्नलिखित में से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक के उद्देश्यों को माना है और कौन-कौन सा नहीं माना है। तो इन पांचों को आपको ध्यान में रखना है ताकि इसमें से किसी तरीके का नाम या फिर विकल्प में ये सब दिखाई दें तो आप तुरंत कैच कर लें कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक के पांच उद्देश्यों को बताया था, जिसमें कि हास्य, श्रृंगार, कौतुक, समाज संस्कार और देशवत्सलता की बात उन्होंने की हुई है। अब बात करते हैं अंधेर नगरी नाटक की जब शुरुआत होती है तो इसकी शुरुआत होती है समर्पण से। ठीक है, इसमें भारतेंदु हरिश्चंद्र ने समर्पण किया है आ, कुछ मानवता को लेकर, धर्म को लेकर और सत्य असत्य को लेकर इसमें पूरी चर्चा की गई है। कुल आप देखेंगे कि कई इसमें पदबंध लगे हुए हैं, लगभग आ, इसमें पांच छह पदबंध हैं, ठीक है, और उन पूरे पदबंधों में ये पूरी रचना या फिर समर्पण जो है वो खत्म हो रहा है। तो लिखते हैं कि मान्य योग्य नहीं होत को कोरो पद पाए, मान्य योग्य नरते जे केवल परहित जाए। करें कि मान्यवर यानी श्रेष्ठ मनुष्य वह नहीं होता है जो किसी श्रेष्ठ पद को पा जाए, बल्कि मान्य मनुष्य वह होता है जो दूसरे के काम में आए, दूसरे के हित में आए। तो यहाँ पर मानवता या फिर मनुष्यता क्या है उसको परिभाषित करने का प्रयास इन दो पंक्तियों में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है। आगे लिखते हैं कि जे स्वार्थ रत धूर्त हंस से काक चरित रत, ते औरन हतबंची प्रभु ही नित होई समुन्नत। अब ये जो आप देख रहे हैं कि दूसरा पदबंध यहाँ पर, इसमें है कि अगर कोई स्वार्थ में है, अपने स्वार्थ में लीन है, तो वह वो उस धूर्त हंस की तरह है, बल्कि उससे बेहतर है कि कोई अगर कौवे की तरह ही है लेकिन जैसा है वैसा ही दिखाई दे, यानी कि ऊपर से तो साफ दिखाई दे रहा है लेकिन अंदर से वो कालापन है उसके अंतर्गत, या फिर कौवे की तरह। यानी यहाँ पर कहा गया कि अगर कोई स्वार्थी व्यक्ति है तो वो उस धूर्त हंस की तरह है। ते औरन हतवंची प्रभु ही नित होई समुन्नत। अगर कोई दूसरे के लिए, दूसरे के हित में आ रहा है, काम में आ रहा है, तो उसका सभी लोग गुणगान करेंगे और प्रभु नित्य होई हैं समुन्नत, और ईश्वर भी चाहेंगे तो उसका विकास होगा। ये कुछ इसका मूल भाव है। यहाँ पर बंची शब्द का प्रयोग किया गया है और जब आप देखेंगे कठिन शब्द में, मान लीजिए आप एग्जाम में गए और ये दोनों पंक्तियां दे दी गई और पूछ लिया गया कि बंची का अर्थ क्या है, तो बंची का अर्थ है गुणगान कर, ठीक है, इसको आप नोट कर सकते हैं। आगे लिखते हैं कि यद्यपि लोक की रीति यही पय अंत धर्म जय, जो नाही लोक तदपि छलियन अतिजय भय। करें कि हालांकि लोक की रीति यही है कि लोग अपने बारे में सोचते हैं, लेकिन अगर आप धर्म, अपने धर्म और कर्तव्य को ध्यान में रखते हुए काम करते हैं तो अंत में आपकी जय होगी। जो नाही यह लोक तदपि छलियन अति जम भय, और नहीं तो यह जो लोक है इसमें जो छल करने वाले हैं उनको हमेशा जम यानी कि यमराज का डर लगा रहता है। तो यहाँ पर देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने मानवता और मानवता के साथ साथ जो मानव धर्म है उनके बारे में इन पंक्तियों में चर्चा की है। आगे लिखते हैं कि नर शरीर में रत्न वही जो पर दुख साथी, खात पियत अरु स्वसत स्वान मंडुक अरु भाथी। कहा गया कि नर शरीर, मनुष्य शरीर उसी रत्न के समान है जो दूसरे के दुख में काम में आए, दूसरे के दुख का साथी बने, वही नर मनुष्य रत्न की तरह है, आभूषण की तरह है। वैसे तो स्वान, मेढक और भाथी, यहाँ पर देखिए इस इन इस पंक्ति में दो तीन शब्दों को आपको ध्यान में रखना है। स्वान मतलब कुत्ता, मंडुक मतलब मेढक और भाथी का यहाँ पर अर्थ दिया हुआ है। अगर आप सभी अपने आसपास के लुहार यानी लकड़ी के काम करने वाले जो व्यवसायी होते हैं उनके यहाँ गए होंगे तो अब तो चीजें बदल गई हैं, लेकिन पहले वहां पर जब भट्टी जला करती थी तो वहां पर एक भाथी शब्द, भाथी का प्रयोग होता था जिससे कि हवा निकलती थी और कोयले को वो धधका देती थी। कह रहे हैं कि खाने पीने के लिए तो कुत्ता भी है, मेढक भी है और ये भाथी भी उसी तरीके से धौखनी जिसका प्रयोग है, ठीक है। यहाँ पर इसका अर्थ है धौखनी। मान लीजिए सवाल पूछ लिया जाए कि भाथी का अर्थ क्या है तो तुरंत आप बता देंगे कि धौखनी। तो कहा गया कि आ, इन इनके तरह ही आपको अपने मनुष्यत्व होने का जो भी अर्थ है या फिर महत्व है उसको करना पड़ेगा, नहीं तो कुत्ते, मेढक और भाथी भी उपयोग में लाए जाते रहे। तासो अब लव करी, करी सो पै अब जागी। जो पहले कुछ असावधानियां हुई अब उनको भूलकर नए सिरे से जागने की जरूरत है। गोश्रुति भारत देश समुन्नति मैं नित लागी। और जैसा कि आप जानते हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भारतवर्ष उन्नति कैसे होगी इसको लेकर हमेशा वो चिंतित रहते थे और इस नाटक, इस प्रहसन में भी उन्होंने कुछ यही चिंता व्यक्त की है कि देश की उन्नति कैसे होगी। साच नाम निज करी कपट तज, अंत बनाइए नृप तारक हरिपद भज, साच बढ़ाइए बड़ाई पाइए। तो देखिए यहाँ पर कहा गया कि आप अपने अंदर की जो भी कपट है, जो छल है, उसको त्यागिए और सत्य को अपनाइए और इसको अपने जीवन तक अपनाए रहिए। तो राजा और तारक मतलब तारने वाला जो ईश्वर है उसका आप भक्ति भजन कीजिए और अपने सत्य को बढ़ाइए और उसको प्राप्त कीजिए। तो कुल मिलाकर समर्पण किया गया है अंधेर नगरी प्रहसन में मनुष्य को, मनुष्य के धर्म को लेकर, सत्य असत्य को लेकर और कर्तव्य को लेकर। ये पूरी पंक्तियां उन्हीं की तरफ संकेतित कर रही हैं और हमने सिर्फ इसके भावों को ही बताया हुआ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस प्रहसन के ऊपर विस्तार से।
पहले अंक की शुरुआत आप देख रहे हैं, लिखा गया है पहला अंक। आप अगर इसको सीरियसली देख रहे हो या सुन रहे हो तो अपने कॉपी पर नोट करते जाइए कुल कितने अंक हैं और उन अंकों का जो निर्धारण किया गया है स्थान के आधार पर किया गया है। अभी हम दिसंबर 2023 के क्वेश्चन पेपर को हल करा रहे थे तो उसमें अंधायुग नाटक के बारे में पूछा गया था कि कथा गायन को आधार बनाया गया किस नाटक में। तो आप देख रहे हैं कि वो तो जवाब हो गया अंधायुग का, लेकिन आप देखेंगे अंधेर नगरी में जो भी अंकों का विभाजन किया गया है वो स्थान के आधार पर है, जगह के आधार पर है। तो पहला अंक जो है लिखा गया कि स्थान बाह्य प्रांत है, यानी जो जिस अंधेर नगरी की चर्चा यहाँ पर नाटककार द्वारा की जा रही है उसकी शुरुआत हो रही है बाह्य प्रांत से, यानी नगरी का जो बाह्य प्रांत है उसके बाहर का जो हिस्सा है वहां से इसकी शुरुआत हो रही है। कैसे शुरुआत हो रही है? महंत जी दो चेलों के साथ गाते हुए आते हैं। सब यानी कि महंत जी और उनके दो चेले, यानी टोटल संख्या क्या हो गई? तीन हो गई। ये तीनों गाते हुए आते हैं। क्या गाते हैं? राम भजो राम भजो राम भजो भाई, राम के भजे से गणिका तर गई, राम के भजे से गीध गति पाई। यानी कि इस प्रहसन की शुरुआत ही हो रही है महंत और उनके दो चेलों के गायन से, और वो गा रहे हैं राम को याद कर रहे हैं और उस अपनी परंपरा को याद कर रहे हैं कि राम के भजने से क्या-क्या हुआ, क्या-क्या सही काम हुए कि गणिका जो थी वो तर गई, माने मुक्ति पा गई। राम के भजने से एक गिद्ध यानी जो जटायु थे उनको स्वर्ग की प्राप्ति हुई। राम के नाम से काम बने सब, और आगे कहा गया कि राम के नाम से ही सभी बिगड़े हुए काम बन गए। राम के भजन बिनु सब ही नसाई, और राम के भजन के बिना सब सभी चीजें नष्ट हो गई या फिर उनका अंत हो गया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मान लीजिए एग्जाम में ये पंक्ति दे दी जाए और पूछ दी जाए कि इसमें कौन सा अलंकार है, तो जो भी हमारे गंभीर विद्यार्थी होंगे जिनको मेरे ऊपर विश्वास होगा वो तुरंत बता देंगे कि इसमें विभावना अलंकार है। इसके लिए आपको अलग-अलग किताबें नहीं खोजनी पड़ेंगी, बल्कि आपको लगेगा कि ये तो पंक्ति धीरे सीधे-सीधे उठा ली गई है अंधेर नगरी से, और ये सारी चीजें लिख कौन रहा है? ये तुलसीदास नहीं लिख रहे हैं, बल्कि भारतेंदु हरिश्चंद्र लिख रहे हैं। इस चीज को आपको समझना होगा। आगे लिखते हैं कि राम के नाम से दोनों नयन बिनु सूरदास भय कवि कुल राई। और आगे कह रहे हैं कि राम के जपने, यहाँ पर देखिए अंतर्विरोध दिखाई पड़ रहा है। राम के दूसरे अवतार कृष्ण की भक्ति सूरदास ने की है, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राम को ही माना जा रहा है कि सूरदास ने उनकी भक्ति भावना की और बिना अपने दोनों आंखों के भी वो कवियों में श्रेष्ठ रहे। कवि कुल राई, यहाँ पर इसका जो अर्थ है कि विभिन्न कवियों में श्रेष्ठ रहे। कवि कुल, जितने भी कवि कवियों के कुल थे, परिवार थे, उसमें श्रेष्ठ रहे। कौन? सूरदास। किसके वजह से? राम के वजह से। तो यहाँ पर अवतारवाद को भी दिखाने का प्रयास भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है कि राम के बाद जो भी अवतार आए हैं, चाहे वो कृष्ण का हो चाहे विष्णु का हो, उन सबको भी राम के रूप में ही यहाँ पर देखने का प्रयास किया गया है। तो यहाँ पर आपको आश्चर्यचकित नहीं होना है, बल्कि इस चीज को ध्यान में रखना है कि अंधेर नगरी प्रहसन में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सूरदास को कवियों में कुलश्रेष्ठ इसलिए बताया कि राम की महिमा उनके ऊपर रही। आगे लिखते हैं कि राम के नाम से घास जंगल की तुलसीदास भय भजी रघुराई। और कहते हैं कि न सिर्फ सूरदास बल्कि तुलसीदास भी राम के नाम से प्रसिद्ध हो गए और अगर वो राम को अपने काव्य का मूल विषय नहीं बनाते तो शायद हम आज तुलसीदास को नहीं जानते। तो कुल मिलाकर शुरुआत जो हो रही है पहले अंक की, स्थान है बाह्य प्रांत, यानी नगर के बाहर का जो वातावरण है। महंत जी और उनके दो चेले साथ में गाते हुए आते हैं और क्या गाते हैं? राम के बारे में, राम की जो महिमा है उसका बखान करते हुए गाते हैं। आगे महंत का यहाँ पर संवाद शुरू हुआ है। महंत कहते हैं कि बच्चा नारायण दास, यह नगर तो दूर से बड़ा सुंदर दिखाई पड़ता है, देख कुछ भिक्षा उक्षा मिले तो ठाकुर जी को भोग लगे, और क्या। महंत जी का जो शिष्य है नारायण दास, उसको संबोधित करते हुए कहते हैं कि इस जिस अंधेर नगरी को हम देख रहे हैं वो नगर तो दूर से बड़ा सुंदर दिखाई पड़ता है। यानी किसी भी नगर को आप देख रहे हैं कि दूर से सुंदर दिखाई पड़ता है, तो इसका मतलब है कि वो नगर या तो बहुत अच्छा होगा या फिर वो जो सुंदरता है वो दिखावटी सुंदरता हो सकती है। अक्सर आपने देखा होगा जब भी हमारे देश में भी बड़े-बड़े खेल आयोजन होते हैं या फिर कोई सम्मेलन का आयोजन किया जाता है तो नगर को सुंदर बनाया जाता है। खासतौर से दिल्ली जैसे शहर को आप देखेंगे तो वहां पर बहुत सारी चीजें जो गंदी हैं, जो उससे शहर को बदनाम कर सकती हैं, उन पे पर्दा डालने की कोशिश की जाती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि महंत नारायण दास को संबोधित करते हुए कहता है कि यह नगर तो दूर से बहुत सुंदर दिखाई पड़ता है, देखो अगर कोई भिक्षा उच्छा, आप देख रहे हैं यहाँ पर जो शब्दावली का प्रयोग भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है वो अपने क्षेत्र से प्रभावित होकर उन्होंने किया है। जैसे हम सब पूर्वांचल इलाके के लोग अक्सर बोलते हैं कि पानी वानी, सोना ओना, जाना आना, इस तरीके से शब्दों का प्रयोग करते हैं। भिक्षा उक्षा मिले तो ठाकुर जी को भोग लगे, यानी महंत जो है वो ठाकुर जी पर विश्वास करते हैं। ठाकुर जी आप देखेंगे हमारे लोक में मौजूद एक ईश्वर के प्रतीक के तौर पर है। अक्सर हम जब सत्यनारायण जी की कथा को सुनते हैं तो वहां पर ठाकुर जी को भोग लगाते हैं, और कुछ वहीं से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इस विषय वस्तु को लिया भी है, ठाकुर जी को भोग लगे और क्या। नारायण दास कहता है कि गुरु जी महाराज, नगर तो नारायण के आश्रय से बहुत ही सुंदर है, जो है सो पर भिक्षा सुंदर मिले तो बड़ा आनंद हो। नारायण दास भी यही उम्मीद लगाता है कि बाहर से देखने में ये जो नगर है तो सुंदर दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अगर भिक्षा मिलेगी तभी हम इसकी सुंदरता को सही मानेंगे और हमें आनंद आएगा। तो देखिए पंक्तियां भी आप देखिए यहाँ पर ध्यान में रखिए, नगर तो नारायण के आश्रय बहुत ही सुंदर है, जो है सो पर भिक्षा सुंदर मिले तो बड़ा आनंद हुए। तो ये कथन किसका है? नारायण दास का है। महंत, बच्चा गोवर्धन दास तू पश्चिम की ओर से जा और नारायण दास पूरब की ओर जाएगा। अब यहाँ पर आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान में रखना है कि महंत जो एक जगह तटस्थ है लेकिन अपने शिष्यों को दो दिशाओं में भेज रहे हैं। जहां गोवर्धन दास को वो पश्चिम की दिशा की तरफ भेज रहे हैं, वहीं नारायण दास को वो पूरब की दिशा की ओर भेज रहे हैं। तो आपको ध्यान में रखना है यहाँ पर कि जो नारायण है वो पश्चिम की तरफ गया और जो, जो नारायण है वो पूरब की तरफ गया और जो गोवर्धन है वो पश्चिम की तरफ गया। इसको आपको ध्यान में रख लेना है, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे आप ध्यान में रखेंगे, नारायण ईस्ट की तरफ गया और गोवर्धन जो है वो वेस्ट की तरफ गया है। तो ऐसे भी आप कोटेशन अपने दिमाग में रख सकते हैं। और शुरुआत में जिन दो चेलों की बात हो रही थी, शिष्यों की बात हो रही थी, ये वही हैं गोवर्धन दास और नारायण दास। तो दोनों को आर्डर मिल जाता है, गोवर्धन दास पश्चिम की तरफ जाता है और नारायण दास पूरब की तरफ। और महंत कहते हैं देख जो कुछ सीधा सामग्री मिले तो श्री शालग्राम जी का बाल भोग सिद्ध हो। शालग्राम जी वही जो मैं सत्यनारायण कथा की बात कर रहा था, वहां पर भी जो आपके पंडित होंगे जो कथा कहते होंगे वो ठाकुर जी और शालग्राम जी की मूर्ति लेकर हमेशा चलते रहते हैं, उसको धुलते उलते हैं जो भी पंचामृत बना रहता है उससे। तो यहाँ पर महंत कह रहे हैं कि जाओ तुम लोग दोनों दिशाओं में और देखो अगर कुछ सीधा सामग्री मिले। सीधा यहाँ पर अर्थ सीधा के रूप में नहीं है, बल्कि हमारे तरफ साधु संतों को, बाबा लोगों को सीधा सामग्री दी जाती है, जिसमें कि आप देखेंगे कि आटा, चावल, दाल, ठीक है, गुड़, जो भी जिसके पास होता है वो सारी चीजें दी जाती हैं, जिसको बाबा लोग सीधा सामग्री कहते हैं, जिसको बोलते हैं सीधा। ठीक है, कथा कहने के बाद ये पूर्वांचल इलाके में खास तौर पर जितने भी बच्चे जुड़े हैं वो इस चीज को अच्छे से समझ रहे होंगे। और अलग-अलग एरिया में हो सकता है कि इस सीधा को कुछ और कहा जा रहा, रहा हो, क्योंकि संयोग से जिस क्षेत्र से भारतेंदु हरिश्चंद्र का जुड़ाव है उसी क्षेत्र से हमारा भी है। तो हम तो सीधा का अर्थ समझ रहे हैं कि सीधा का मतलब है कि आटा, चावल, दाल, गुड़, भेली जो भी है उससे यहाँ पर लिया गया है। तो करेंगे अगर ये सब मिले तो हम ठाकुर जी का भी भोग लगाएं और जो हमारे साथ सालग्राम जी हैं उनका भी बाल भोग सिद्ध हो। यहाँ पर ध्यान में रखना है बाल भोग कि उनको चढ़ाएं और फिर अपने उसका भोग करें। गोवर्धन दास, गुरु जी मैं बहुत सी भिक्षा लाता हूं, यहाँ के लोग तो बड़े मालवर दिखाई पड़ते हैं, आप कुछ चिंता मत कीजिए। गोवर्धन दास जो कि पश्चिम की दिशा की तरफ गया हुआ है, इस चीज को ध्यान में रखिए आप। और वो कहता है कि गुरुजी आपकी आज्ञा को मैं मानता हूं और मैं बहुत सी भिक्षा लाता हूं। यहाँ के लोग देखने से लग रहा है न सिर्फ ये नगर सुंदर दिखाई पड़ रहा है बल्कि मालवर भी दिखाई पड़ रहा है, मतलब कि यहाँ के लोग बहुत ही धनवान दिखाई पड़ रहे हैं। ठीक है, माला माल विकली की तरह दिखाई पड़ रहे हैं और ये यहाँ पर भिक्षा मिलना तय है। और कहता भी है, उनको एकदम से आश्वस्त करता है कि आप कुछ चिंता मत कीजिए। महंत, बच्चा बहुत लोभ मत करना। और महंत क्योंकि अनुभवी है, वो कहते हैं कि ठीक है, जितना जरूरत है उतना ही लेकर आना, बहुत लोभ मत करना। मान लीजिए ये कथन यहाँ पर पूछ लिया जाए तो आप किसका बताएंगे आंसर? महंत का कथन है। पहले से ही आगाह कर दे रहे हैं अपने गोवर्धन दास को कि तुम जाओ लेकिन बहुत लालच मत करना, देखना हाँ, लोभ पाप को मूल है, लोभ मिटावत मान, लोभ कभी नहीं कीजिए या मैं नरक निदान। और इसके बाद गाते हुए सब जाते हैं। जैसे ही महंत जी इस बात को कहते हैं कि बच्चा बहुत लोभ मत करना, देखना हाँ, और ये पंक्ति सभी लोग गाते हुए जाते हैं। लोभ पाप को मूल है, पाप का अगर कोई मूल है, जड़ है, तो वो लालच है। अगर कोई व्यक्ति कहीं पाप कर रहा है, कहीं भ्रष्टाचार कर रहा है, कहीं लूट खसोट कर रहा है या फिर किसी को परेशान कर रहा है, तो उसके जड़ में है लोभ, लालच। लोभ मिटावत मान। और न सिर्फ लोभ पापी बनाता है बल्कि लोभ जो भी मान है, सम्मान है, उसको भी मिटाता है, उसको भी खत्म करता है। लोभ कभी नहीं कीजिए। और कहा गया कि लोभ कभी नहीं करना चाहिए, नहीं तो नरक में भी जगह नहीं मिलती है, नरक में भी इसका कोई अंत नहीं है। अंत मतलब समाधान जिसको हम कहते हैं। समस्या जब उठती है तो उसका जब हम समाधान करते हैं तो उस समस्या का अंत होता है। तो यहाँ पर निदान शब्द का अर्थ है अंत होना या फिर समाधान होना, और इस बात को कहते हुए सब जाते हैं। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखिए कि ये जो पंक्ति आई हुई है ये पहले अंक में आई है और दृश्य जो पहला दृश्य है बाह्य प्रांत दिया हुआ है। तो उम्मीद है कि हमारे जितने भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं वो कंसंट्रेट होकर इस लेक्चर को सुन रहे होंगे। और मुझे ये जरूर मालूम है कि आप लोगों ने कई बार इसका अध्ययन किया होगा, लेकिन हो सकता है कि इस बार आपका जो भी अध्ययन है वो कंप्लीट हो जाए कि किस तरीके से हमें पढ़ना है। तो पहला अंक आप लोगों ने देख लिया कि शुरुआत हो रही है बाह्य प्रांत से। महंत जी अपने दो चेलों के साथ गाते हुए प्रवेश करते हैं। पहले राम की महिमा के बारे में बात करते हैं, फिर भिक्षा के बारे में सोचते हैं कि भिक्षा कैसे मिलेगी, और दो दिशाओं में अपने शिष्यों को भेजते हैं, गोवर्धन दास को पश्चिम में और नारायण दास को पूरब में भेजते हैं। और फिर गोवर्धन दास कहता है कि देखने से ये नगर तो सुंदर दिखाई पड़ रहा है और यहाँ के लोग धनवान भी दिखाई पड़ रहे हैं। तब महंत को इसकी आशंका होती है और वो कहते हैं कि बच्चा ज्यादा लोभ मत करना, लालच मत करना, नहीं तो फिर दिक्कत में फंस जाओगे। और लोभ की लोभ की क्या-क्या नुकसान है उनके बारे में पूरा यहाँ पर बात हुई और सब लोग जाते हैं। इसके बाद पर्दा वहां पर गिर जाता है। इसके बाद शुरू होता है दूसरा अंक। दूसरा अंक जो है वो बाजार स्थान का अंक है, यानी पहला तो बाह्य प्रांत था, लेकिन जो दूसरा अंक आप देख रहे हैं कि वहां पर बाजार का दृश्य दिखाई पड़ रहा है। और हम सभी किसी न किसी बाजार को जरूर देखे होंगे, कुछ नहीं देखे होंगे तो अपने मन में हमें सब्जी मंडी यानी मंडी का वातावरण लेकर आना पड़ेगा। चाहे वो आप वाराणसी के सुंदर मंडी को या फिर चंदुआ छित्तूपुर के मंडी को लाएं या फिर जिस एरिया के आप हैं वहां की मंडी को लाइए। मैं भी बगल में हूं, यहाँ पर भी एक मंडी है जहां पर का जो दृश्य है मुझे ये दूसरा अंक वहां पर दिखाई पड़ता है। शुरुआत होती है बाजार का, तो आपके मन में बाजार का एक दृश्य उभरना चाहिए। होती है कबाब वाला। कबाब वाला जो है वो अपने सामानों को कैसे बेच रहा है उसको देखना बहुत लाजवाब है, आप इसको देखिए। कबाब वाला बोलता है, कबाब गर्मा गर्म मसालेदार, चौरासी मसाला बहत्तर आंच का कबाब गर्मा गर्म मसालेदार, खाए सो होठ चाटे, न खाए सो जीभ काटे, कबाब लो कबाब का ढेर, बेचा टके शेर। ये देखिए कबाब वाला अपने सामान, ये किसी विज्ञापन से कम नहीं है। हम लोग विज्ञापन पढ़ते हैं, विज्ञापन में भी अपनी वस्तुओं का बढ़ा चढ़ाकर गुणगान किया जाता है जिससे कि ग्राहक आकर्षित हों। यहाँ पर कबाब वाला अपने कबाब की विशेषता बता रहा है, कह रहा है कि चौरासी मसाला बहत्तर आंच का ये कबाब है। इस कथन को जरूर ध्यान में रखिए कि किसने कहा है और किस अंक से लिया गया है। तो जब आप देखेंगे कि दूसरा अंक बाजार पर निर्भर है तो बाजार से संबंधित जितने भी कथन आएंगे तुरंत आप बता देंगे। खाए सो होठ चाटे, न खाए सो जीभ काटे, यानी कि ये ग्राहकों को एक तरफ अपने तरफ आकर्षित करने की बात है कि खाएंगे तो होठ चाटते रह जाएंगे, मतलब आपकी इच्छा कभी पूरी नहीं होगी, आपको लगेगा कि अभी मैंने कम खाया है, और जो नहीं खाएंगे तो पश्चाताप करेंगे, जीभ काटेंगे। अक्सर आप लोगों ने मेले में भी देखा होगा इस तरीके से लोग अपने सामानों का जब, जबरदस्त तरीके से प्रचार करते हैं और ग्राहक मजबूर हो जाते हैं उसको खरीदने के लिए। इसके बाद आता है नंबर घासीराम का। घासीराम जो है वो चना बेच रहा है और चने की विशेषता बतला रहा है। अगर आपने चने को खाया होगा तो आपको ट्रेन की याद जरूर आएगी। ट्रेन में अक्सर मैं चना बेचते हुए भी देखा हूं और खरीदते हुए भी अनुभव हुआ है। वो कैसे बोल रहा है घासीराम, चने जोर गरम चने बनावे घासीराम, जिनकी झोली में दुकान, चना चुरमुर चुरमुर बोले, बाबू खाने को मुंह खोले, चना खावे तौकी मैना, बोले अच्छा बना चबैना। अब चने की खास विशेषता यहाँ पर बताई जा रही है कि जो चना घासीराम बना देता है शायद कोई बनाता होगा, और चना जिसकी झोली में झोली में ही पूरे दुकान है, और चना को जब हम खाते हैं तो चुरमुर चुरमुर की आवाज निकलती है, और हर छोटे बड़े बूढ़े बुजुर्ग जितने भी हैं, खासतौर से बुजुर्ग तो चना खाने में असहजता, जो भी यंग लोग हैं जिनके दांत अच्छे हैं वो हम चाहते हैं मुंह खोले, चना खाने के लिए हमेशा उनका जी लल, ललचाता है। चना खावे तौकी मैना, चना न सिर्फ मनुष्य खाते हैं बल्कि चिड़िया मैना इत्यादि भी खाते हैं। चना खाए गफूरन मुन्नी, और चना गफूरन नाम है यहाँ पर, मुन्नी नाम है, ये लोग भी खाएं, ये किसी के लिए भी शब्द प्रयुक्त हो सकता है। बोले और नहीं कुछ सुनना, चना खाते सब बंगाली। और चूंकि शुरुआती नाटक है अठारह सौ इक्यासी का है, तो आप देखेंगे कि नाटक का जो भी साहित्य है उसमें बांग्ला का काफी प्रभाव दिखाई पड़ता है, और यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने थोड़ा सा बांग्ला का प्रभाव लिया हुआ है, इसलिए इसमें बंगाली शब्द का भी प्रयोग हुआ है। चना खाते सब बंगाली। अब ये बात कितनी सत्य है, हम लोग तो वैसे बंगालियों के बारे में ये जानते हैं कि वो चावल और मछली ज्यादा खाते हैं, लेकिन यहाँ पर इस प्रहसन के माध्यम से भारतेंदु हरिश्चंद्र बताते हैं कि चना भी खाते हैं बंगाली लोग। तो इन पंक्तियों को जरूर ध्यान में रखिए। आगे है, जिनकी धोती ढीली ढाली, चना खाते मियाँ जुलाहे, दाढ़ी हिलती गाह बगाए। चना खाते हुए किस तरीके से हरकत हो रही है, ठीक है। चना हाकिम सब जो खाते, सब पर दूना टिकस लगाते, चने जोर गरम टके शेर।
न सिर्फ कबाब वाला टके सेर बेच रहा है, बल्कि घासीराम जो है अपने चने को भी बेचते हुए टके सेर में ही बेच रहा है। इसके बाद दूसरी दुकान का जो, यानी दूसरे दुकानदार का जो दृश्य आता है वो है नरंगी वाली, यानी कि महिला है नरंगी वाली। नरंगी ले नरंगी, सिलहट की नरंगी, बुटवल की नरंगी। यानी कि जब आप देखते हैं कई बार वस्तुओं के स्थानों का नाम लिया जाता है उसकी विशेषता के रूप में। कुछ वस्तुएं होती हैं जो खास जगह की फेमस होती हैं, उनके नाम से बेचा, बेचा जाता है। जैसे आम अगर आप खरीदने जाते होंगे मंडी में तो आम के भी अलग-अलग नाम है। उसी तरीके से यहाँ पर नारंगी के नाम को बताया गया है, सिलहट की नारंगी, बुटवल की नारंगी। सिलहट, सिलहट एक जगह है जो कि बांग्लादेश में जगह है, वहां की नारंगी ऐसा माना जाता है कि काफी फेमस है। तो मान लीजिए इतना दूर पंक्ति दे दी जाए और पूछ लिया जाए कि इसमें सिलहट का अर्थ क्या है, तो अब आप तुरंत बता देंगे कि बांग्लादेश में पाई जाने वाली जो नारंगी है उसी का नाम है सिलहट। बुटवल की नारंगी, नेपाल में भी एक जगह है बुटवल, वहां की भी नारंगी फेमस है। रामबाग की नारंगी, रामबाग, वैसे तो हमने इसको इलाहाबाद में सुना हुआ है, रामबाग है। आनंद बाग की नारंगी, भई नींबू से नारंगी, यानी कि नारंगी वाली के पास विविध तरीके की नारंगी है, एक तरीके की नारंगी नहीं है। सिलहट की है, बुटवल की है, रामबाग की है, आनंद बाग की है। और भई नींबू से नारंगी, पहले नींबू मतलब खट्टी थी, लेकिन ये धीरे धीरे मीठी हो गई है। नारंगी ये क्या है, नींबू की ही प्रजाति में है, लेकिन थोड़ा ये मीठी तरीके से होती है। मैं तो पिय के रंग नरंगी, मैं तो भूली लेकर संगी, नरंगी ले नरंगी, कमला नींबू मीठा नींबू, रंग तरा संग तरा, दोनों हाथों लो नहीं पीछे हाथ ही मलते रहोगे, नरंगी ले नरंगी, टके शेर नरंगी। सब लोग अपने सामानों को बेचने के लिए विज्ञापन के जो भी हथकंडे होने चाहिए सबको अपना रहे हैं। नारंगी वाली भी कह रही है कि दोनों हाथों लो नहीं पीछे हाथ ही मलते रहोगे। और यहाँ पर विविध तरीके की नारंगी है जिसका कि मैंने जिक्र किया है, और इसका भी दाम क्या है, टके सेर में। अब बारी आती है हलवाई की। जलेबियां गर्मा गर्म ले, सेब इमरती, लड्डू, गुलाब जामुन, खुरमा, बुंदिया, बर्फी, समोसा, पेड़ा, कचौड़ी, दाल मोट, पकौड़ी, घेवर, गुपचुप, हलवा ले हलवा, मोहन भोग, मोयनदार कचौड़ी, कचाका हलवा, नरम चबाका, घी में न, न, गरम, चीनी में तरातर, चाशनी में चबाचब, ले भूर का लड्डू, जो खाए सो भी पछताए, जो न खाए सो भी पछताए, रेबड़ी कड़ाका, पापड़।
पड़ाका, ऐसी जात हलवाई जिसके छत्तीस कौम है भाई, जैसे कलकत्ते के विल्सन मंदिर के भितरिए, वैसे अंधेर नगरी के हम सब सामान ताजा, खाजा ले खाजा, टके शेर खाजा। तो आप देख रहे हैं हलवाई के पास कितनी वेराइटी है। जलेबियां हैं, इमरती हैं, लड्डू हैं, गुलाब जामुन है, खुरमा है, बूंदिया है, बर्फी है, समोसा है, पेड़ा है, कचौड़ी है, दाल मोठ है, पकौड़ी है, घेवर है, गुपचुप। आजकल हम इस शब्द का प्रयोग कुछ ज्यादा ही सुनते हैं। अठारह सौ इक्यासी में भी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इस शब्द का प्रयोग किया है। हलवा, हलवा मोहन भोग, मोयनदार कचौड़ी, हलवा नरम चभाका। यहाँ पर कुछ शब्द हैं, जैसे दिया है कचाका। कचाका का मतलब है मुलायम, इसको आप नोट कर सकते हैं। मान लीजिए कि सवाल पूछ लिया जाए, कचाका मतलब मुलायम। यहाँ पर है चभाका, चभाका का अर्थ है कि तर होना, यानी उसमें डूबना। इसके बाद है चभाचब, मतलब कि डुबोया हुआ। चाशनी में आप जैसे लौंग लत्ता खा रहे हैं या फिर गुलाब जामुन ले रहे हैं, अक्सर आपने मिठाई की दुकान पर जाने का अनुभव प्राप्त किया होगा, तो ये वहीं का है। ठीक है, ज्यादा इसमें अर्थ बताने की जरूरत नहीं है, बस समझाने का है कि जो इसमें आ, आ रहा है यहाँ पर, जैसे इस शब्द को, इस वाक्य को आपको ध्यान में रखना है कि ऐसी जात हलवाई जिसके छत्तीस कौम है भाई। ये पंक्ति ली गई है अंधेर नगरी से। और कलकत्ते की मिठाइयां अक्सर आप देखेंगे गुलाब जामुन को लेकर बड़ा विवाद था कि ये उड़ीसा का है या फिर कलकत्ता का है। बताया गया कि कलकत्ते के विल्सन मंदिर के पास की जो मिठाइयां हैं, वैसे ही अंधेर नगरी की जो हलवाई है उसी टाइप से वो भी बेचते हैं। और सभी सामान क्या है, ताजा है। अक्सर मैं ट्रेन में यात्रा करने जाता हूँ तो वहां पर लखठा और नमकीन बेचा जाता है, उसको भी बोला जाता है ताजा लखठा। हर सामान को ताजा बोला जाता है, भले वो कई दिनों का हो। तो ये बेचने का ये क्या है, हुनर है, एक आइडिया है। ये भी यहाँ पर हलवाई क्या बेच रहा है, टके सिर खाजा में बेच रहा है। कुजड़िन, कुजड़िन क्या बेच रही है, ले धनिया मेथी सोआ पालक चौराई बथुआ करेमू नोनिया कुल्फा कसारी चना सरसों का साग मरसा ले मरसा ले बैगन लौआ कोहड़ा आलू अरुई बंडा नेनुआ सूरन राम तोरई मुरई ले आदि मिर्चा लहसुन प्याज टिकोरा, यानी कि जो सब्जी बेचने वाली जगह है वहां का पूरा यहाँ पर बताया जा रहा है। ले फालसा खिन्नी आम अमरूद नींबुआ मटर हो रहा, जैसे काजी वैसे पाजी रैयत राजी टके शेर भाजी ले हिंदुस्तान का मेवा फूट और बैर। ये पंक्ति देखिए इंपॉर्टेंट है, ले हिंदुस्तान का मेवा फूट और बैर। ये अंधेर नगरी जैसा कि आप जानते हैं कि व्यंग्य शैली में लिखी गई है, तो यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने समय की स्थितियों के बारे में भी बात किया है कि किस तरीके से अंग्रेजों ने हिंदुस्तान में फूट डालो और राज करो नीति अपनाई। उसी तरीके से यहाँ पर इस वाक्य को जोड़ा है कि ले हिंदुस्तान का मेवा फूट और बैर।
तो यहाँ पर बैर शब्द का जो अर्थ है, एक तो आप लेंगे बैर का मतलब होता है बेर, दूसरा एक विशिष्ट फल है जो बेर मैंने बताया, बैर मतलब आपसी फूट यानी दुश्मनी को लेकर भी है, ठीक है। तो इस अर्थ में इसको आप ले सकते हैं। कुजड़िन का ये वाक्य है, ले हिंदुस्तान का मेवा फूट और बैर, ठीक है। अब आ जाता है मुगल। मुगल को यहाँ पर एक पात्र के रूप में दिखाने का प्रयास किया गया है। वो क्या बेच रहा है? बादाम, पिस्ते, अखरोट, अनार, बिही दाना, मुनक्का, किशमिश, अंजीर, आबजोश, आलू बुखारा, चिलगोजा, सेब, नाशपाती, बिही सरदा, अंगूर का पिटारी, हमारा ऐसा मुल्क जिसमें अंग्रेज का भी दांत कट्टा हो गया। आप देख रहे हैं इस वाक्य को देखिए, मुगल जो कि हिंदी ठीक से नहीं बोल पा रहा है, वो बोल रहा है हमारा, मतलब हमारा को बोल रहा है हमारा ऐसा मुल्क जिसमें अंग्रेज का भी दांत कट्टा हो हो गया, मतलब खट्टा हो गया। तो यहाँ पर अपने सामान की विशेषता बतलाते हुए मुगल जो है बादाम, पिस्ता, अखरोट, अनार, बिही दान, बिही दाना का मतलब होता है अमरूद का जो बीज है उसको, उसके लिए प्रयुक्त हुआ है। मुनक्का, किशमिश, अंजीर, आबजोश, आबजोश का अर्थ यहाँ पर है मुनक्का के अर्थ में प्रयोग किया गया है, ठीक है। इसके बाद है बिही सरदा, मतलब खरबूज जैसा एक फल होता है उसको हम बोलते हैं बिही सरदा, खरबूज जैसा एक फल होता है। अंगूर का पिटारी, और कहा गया कि जिस तरीके से अंगूर खट्टा होता है उसी तरीके से ये सिर्फ फल के रूप में खट्टा नहीं है बल्कि अंग्रेजों का भी दांत खट्टा हो गया, यानी कि अंग्रेज भी क्या हो गए, पराजित हो गए। खट्टा शब्द का प्रयोग यहाँ पर पराजित करना, हम मुहावरे पढ़ते हैं, ठीक है, मुहावरे में खट्टा शब्द का प्रयोग आता है तो वहीं से इसको लिया गया है। नाहक को रुपया खराब किया, बेवकूफ बना हिंदुस्तान का आदमी लकलक, हमारे यहाँ का आदमी बुम्बुक बुम्बुक, लो सब मेवा टके शेर। और कहा गया कि नाहक मतलब अकारण ही रुपया खराब किया, बेवकूफ बना, हिंदुस्तान का आदमी लकलक मतलब दुबला पतला, हमारे यहाँ का आदमी बुम्बुक मतलब बहुत ही बहादुर मजबूत हट्टा कट्टा, लो सब मेवा टके शेर। यानी कि उस जमाने में मुगल के माध्यम से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने मनुष्यों के बारे में बताया कि कैसे मनुष्य थे, यानी कि कुपोषण के शिकार थे, खान पान भी उनको ठीक से नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर कैसे मुगल उनको अपने तरफ आकर्षित कर रहा है कि ये सब खाइए, जैसे हमारे तरफ के लोग हट्टे कट्टे हैं, स्वस्थ हैं, वैसे ही आप भी हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये हो रहा है। आगे पाचक वाला है, पाचक वाला बेच रहा है, चूरन अमल वेद का भारी, जिसको खाते कृष्ण मुरारी।
अमल बेद यानी कि आंवला से बना हुआ चूरन है, ठीक है। और देखेंगे कि ये भी एक तरीके से एक खट्टा फल ही होता है आंवला, और कहा जाता है कि पेट के लिए और बालों के लिए काफी अच्छा होता है, ठीक है। तो चूरन किस चीज का बना हुआ है? अमल वेद का भारी, जिसको खाते कृष्ण मुरारी। मेरा पाचक है पचलोना, जिसको खाता श्याम सलोना। चूरन बना मसालेदार, जिसमें खट्टे की बहार। मेरा चूरन जो कोई खाए, मुझको छोड़ कहीं नहीं जाए। अभी तो हम टीवी में देखते हैं एडवर्टीजमेंट कम एक आता है आ, क्या विमल पान मसाला, ठीक है, उसमें बड़े बड़े सेलिब्रिटी आप देखेंगे कि इसका प्रचार करते हैं। एक तरीके से अभी चूरन टाइप ही है, यहाँ पर पान वाला अपने हिसाब से प्रचार कर रहा है। और क्या है कि हिंदू चूरन इसका नाम, विलायत पूरन इसका काम। चूरन जब से हिंद में आया, इसका धनबल सभी घटाया। चूरन ऐसा हट्टा कट्टा, कीना दांत सभी का खट्टा। यहाँ पर भी वही बात कही जा रही है जो ऊपर मुगल कह रहा है। चूरन चला दाल की मंडी, इसको खाएंगी सब रंडी। चूरन अमले सब जो खावें, दूनी रिश्वत तुरंत पचावे। चूरन नाटक वाले खाते, इसकी नकल पचा कर लाते। तो यहाँ पर चूरन के माध्यम से तत्कालीन परिस्थितियों के बारे में भी भारतेंदु हरिश्चंद्र हम सभी का ध्यान आकर्षित कर रहे हैं कि चूरन के बहाने किन किन चीजों को यहाँ पर उठाया गया है। न सिर्फ उस समय के अंग्रेजी राज, उस समय की जो भी वेश्याओं की स्थिति है उसके बारे में भी चर्चा की गई, रिश्वत को लेकर बात की गई, ठीक है। आगे है कि चूरन सभी महाजन खाते, जिससे जमा हजम कर जाते। चूरन सभी महाजन जो उस समय के उद्योगपति हैं वो सब खाते, और जो भी कोष है, जमा मतलब जो कोष है, धनराशि है, उसको हजम कर जाते। यानी कि भ्रष्टाचार केवल आज की स्थिति में ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि उस जमाने में अठारह सौ इक्यासी ईस्वी के आसपास में भी कुछ यही स्थिति रही। चूरन खाते लाला लोग, जिसको अकिल अजीरन रोग। और यहाँ पर एक खास जाति को केंद्र में रखा गया कि चूरन वो लोग भी खाते हैं जिनको लाला यानी श्रीवास्तव कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि सबसे ज्यादा अगर बुद्धि है तो इन्हीं श्रीवास्तव लोगों के पास है, लाला लोगों के पास है। क्यों? क्योंकि अकिल अजीरन रोग, क्योंकि कहा जाता है कि उनके पास अक्ल का अपच रोग है। चूरन खावे एडिटर जात, यहाँ संपादकों को भी लिया गया है जिनके पेट पचे नहीं बात, और जो एडिटर है वो लोग भी चूरन खाते हैं, इसलिए खाना पड़ता है कि उनके पेट में कोई बात नहीं पचती है, वो उसको दबा नहीं पाते हैं। चूरन साहेब लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता, और जो साहेब लोग हैं, जो नौकर शाह लोग हैं, वो लोग भी चूरन खाते हैं जिससे कि वो सारे हिंदुस्तान को हजम कर जाए। चूरन पुलिस वाले खाते सब कानून हजम कर जाते। चूरन पुलिस वाले इसलिए खाते सभी कानून को वो हजम कर लेते हैं। ले चूरन का ढेर बेचा टके शेर, और वो भी टके शेर में बेच रहा है। देखिए इन पंक्तियों में हमें चूरन के बहाने बहुत सारी चीजें देखनी है कि चूरन एक तो है जो कि पचाने का काम करता है, लेकिन यहाँ पर सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक चीजों के बारे में पूरा चित्रण भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है कि कौन-कौन चूरन का प्रयोग करता है। जैसे कि नाटक करने वाले भी करते हैं, महाजन करते हैं, लाला लोग करते हैं, एडिटर करते हैं, इसके बाद साहेब लोग करते हैं, पुलिस वालों को भी उन्होंने नहीं छोड़ा, सबको इसमें बता दिया। अब दृश्य आता है मछली वाली का। मछली वाली कैसे बोल रही है? मछरी ले मछरी, मछरिया एक टके के बिकाए, लाख टका के कै वाला जोबन गाहक सब ललचाए, नैन मछरिया रूप जाल में देखत ही फंस जाए, बिन पानी मछरी सो बिरहिया मिले बिना अकुलाए। तो पहले तो ध्यान में रखना कि ये जो पंक्तियां हैं ये सब दूसरे अंक से ली गई हैं, ठीक है। दूसरे अंक में मछली बेचने वाली के माध्यम से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने यहाँ पर दिखाया कि किस तरीके से मछली बेचने वाली मछली को बेचते हुए कह रही है कि मछरिया एक टके के बिकाए, मछली भी है एक टके में ही बेची जा रही है, लाख टका कै वाला, कै वाला यहाँ पर है और वहां पर जिसकी शादी न हो, जिसको हम बोलते हैं कुंवारा, जौवन ग्राहक सब ललचाए। जैसे कुंवारे व्यक्ति के प्रति जो भी ग्राहक है जो उनकी शादी करने के लिए खोजते हैं वो ललचाते हैं, वैसे ही इस मछली को देखकर भी लोग ललचा रहे हैं। नैन मछरिया रूप जाल में देखत ही फंस जाए, और इस मछली के आंखों को देखते, उसके रूप को, उसके सौंदर्य के को देखते ही लोग उसके आकर्षण में फंस जा रहे हैं। बिनु पानी मछरिया सो बिरहिया, और जो मछली है पानी के बिना बिरहिणी की तरह हो गई है, मिले बिना अकुलाए, और पानी में मिलने के बिना वो क्या है, व्याकुल है। तो देखिए यहाँ पर अलंकार अब मैं नहीं पूछूंगा, आप लोग तुरंत बता देंगे कि कौन सा अलंकार है। अब यहाँ पर आ गया जात वाला। जात वाला में ब्रैकेट में दिया गया है ब्राह्मण। वो कैसे बेच रहा है? जात ले जात, टके सिर जात, एक टका दो, हम अभी अपनी जात बेचते हैं। टके के वास्ते ब्राह्मण से धोबी हो जाए और धोबी को ब्राह्मण कर दें, टके के वास्ते जैसी कहो वैसी व्यवस्था दें, टके के वास्ते झूठ को सच करें, टके के वास्ते ब्राह्मण से मुसलमान, टके के वास्ते हिंदू से क्रिस्तान, टके के वास्ते धर्म और प्रतिष्ठा दोनों बेचे, टके के वास्ते झूठी गवाही दे, टके के वास्ते पाप को पुण्य माने, टके के वास्ते नीच को भी पितामह बनावे, वेद धर्म कुल मर्यादा सच्चाई बड़ाई सब टके शेर, लुटाए दिया अनमोल माल ले टके शेर। तो यहाँ पर जात वाला यानी ब्राह्मण के माध्यम से यहाँ पर बताया गया कि किस तरीके से जाति, धर्म, व्यवस्था, सत्य, असत्य, न्याय, अन्याय, इन सभी का उस जमाने में बोलबाला था या फिर क्या स्थिति थी, उसका पूरा चित्रण भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया है। और सिर्फ कहा गया कि टके शेर के लिए सारी चीजें की गई हैं, सिर्फ कुछ कीमत के लिए लोग अपने मान सम्मान ईमान को भी बेच दे रहे हैं, खत्म कर दे रहे हैं। अब आ गया बनिया। बनिया कैसे है? आटा, दाल, लकड़ी, नमक, घी, चीनी, मसाला, चावल ले टके शेर।
बनिया बेच रहा है सब। बाबा जी का चेला गोवर्धन दास आता है और सब बेचने वालों की आवाज सुन सुनकर खाने के आनंद में बड़ा प्रसन्न होता है। सवाल कई बार पूछा जाता है नारायण दास और गोवर्धन दास में कि खाने का शौकीन कौन है, किसकी नजर है एकदम से खाद्यान्नों पर, तो वो है गोवर्धन दास। गोवर्धन दास क्या करता है कि बाजार में जाता है और जितने भी मैंने दुकानदारों का जिक्र किया यहाँ पर, सबकी आवाजों को सुनता है और बड़ा उसको आनंद आता है, खुशी महसूस होती है। गोवर्धन दास, क्यों भाई बनिए, आटा कितने सेर? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास, और चावल? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास, और चीनी? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास, और घी? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास, सब टके सेर सचमुच। अब यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि गोवर्धन दास अंत में बनिया के पास जाकर ठहरता है और उससे आटा के बारे में पूछता है, फिर चावल के बारे में पूछता है, फिर चीनी के बारे में पूछता है। और हो सकता है कि आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि गोवर्धन दास किन किन खाद्यान्न पदार्थों का मोल भाव बनिया से किया है, तो आटा, चावल, चीनी और घी सबका क्या है, टके सेर है। इसको आप नोट करते जाइए, नहीं तो यही प्रश्न खतरनाक साबित हो जाएगा। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, आटा के बारे में पूछता है, चावल के बारे में पूछता है, फिर चीनी के बारे में पूछता है और फिर घी के बारे में पूछता है। और सभी का दाम क्या है, टके सेर के अंदर है, टके सेर ही है। इसको देखकर गोवर्धन दास को समझ में नहीं आता है और वो घबरा सा जाता है। बनिया कहता है, हाँ महाराज, क्या झूठ बोलूंगा? गोवर्धन दास अब उसके रूप पास नहीं रुकता है, कुजड़िन के पास जाकर, क्यों माई भांजी क्या भाव है? कुजड़िन, बाबा जी टके सेर, निनुआ, मुरई, धनिया, मिर्चा, साग सब टके सेर, बिना पूछे ही बता दे रही हो। और सब्जी वालों की खास विशेषता होती है, आप एक सब्जी के बारे में पूछेंगे वो दो चार सब्जियों का नाम और बता देते हैं। गोवर्धन दास, सब भाजी टके सेर, वाह वाह बड़ा आनंद है, यहाँ सभी चीज टके सेर। हलवाई के पास जाकर, क्यों भाई हलवाई, मिठाई कितने सेर? हलवाई, बाबा जी लड्डुआ, जलेबी, गुलाब जामुन, खाजा सब टके सेर। गोवर्धन दास, वाह वाह बड़ा आनंद है, क्यों बच्चा मुझसे मस्खरी तो नहीं करता, सब सचमुच सब टके सेर? कह रहा है कि क्या तुम हमसे मजाक तो नहीं कर रहे हो? मस्खरी मतलब मजाक। अक्सर आप देखेंगे जो धार्मिक स्थल हैं, एक बार मैं विंध्याचल गया हुआ था तो वहां पर हर एक चीज दस रुपए में मिल रही थी, बड़ी छोटी सब चीज दस रुपए में थी। तो कई बार लगता था, आश्चर्य भी होता था। यहाँ पर देखिए गोवर्धन दास को भी आश्चर्य हो रहा है, वो बोल रहा है कि कहीं मजाक तो नहीं कर रहे हो? हलवाई, हाँ बाबा जी सच सचमुच सब टके सेर, इस नगरी की चाल ही यही है। ये देखिए कथन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसने इस बात को कहा कि इस नगरी की चाल ही यही है? चाल मतलब रीति, परंपरा की सारी चीजें यहाँ पर एक दाम फिक्स कर दिया गया है टके सेर में। यहाँ सब चीज टके सेर बिकती हैं, इस नगरी की चाल ही यही है। वो नगरी कौन है? अंधेर नगरी। और वहां का राजा कौन है? चौपट राजा। अब तो ये मुहावरे के रूप में प्रयुक्त होता है।
गोवर्धन दास, क्यों बच्चा, इस नगरी का नाम क्या है? हलवाई, अंधेर नगरी। अब देखिए हम पूरा अंधेर नगरी पढ़ लेंगे, लेकिन इस नगरी का नाम कौन बता रहा है, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि वो कोई और नहीं बता रहा है बल्कि हलवाई बता रहा है। गोवर्धन दास, और राजा का नाम क्या है? हलवाई चौपट राजा। ठीक, गोवर्धन दास, वाह वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टका शेर भाजी टका शेर खाजा। यही गाता है और आनंद से बगल बजाता है, क्योंकि साधु संतों के पास एक खजूरी नीमा वाद्य यंत्र होता है जिसको वो बजाते हुए आगे बढ़ते हैं, बजाते हुए आगे बढ़ जाता है। हलवाई, तो बाबा जी कुछ लेना देना हो तो लो दो। गोवर्धन दास, बच्चा भिक्षा मांगकर सात पैसे लाया हूं। ये देखिए आपके लिए महत्वपूर्ण है कि भिक्षा मांगकर कितने पैसे लाया है गोवर्धन दास, वो है सात पैसे। आप अपने कॉपी पर इसको नोट कर लीजिए, पढ़ने के लिए आपने पढ़ लिया होगा, लेकिन हमारा फोकस क्या है, आपके लक्ष्य के ऊपर है कि कैसे एग्जाम में सवाल आ सकते हैं। सात पैसे लाया है, साढ़े तीन सेर मिठाई दे दे, साढ़े तीन सेर मिठाई वो वहां से खरीद रहा है। गुरु चेले सब आनंद पूर्वक इतने में छक जाएंगे, मतलब खाते खाते एकदम से पेट फूल जाएगा उनका, यानी कि उनका जी भर जाएगा। तो सात रुपए लाया है भिक्षा मांगकर, सात पैसे, बल्कि इसको ध्यान में रखना है, सात पैसे लाया है और साढ़े तीन सेर मिठाई खरीदता है। हलवाई मिठाई तौलता है, बाबा जी मिठाई लेकर खाते हुए और अंधेर नगरी गाते हुए जाते हैं। यवनिका गिरती है, यानी कि पर्दा जो है वो गिरता है, यानी कि पर्दा इस तरीके से क्लोज होता है और वहां पर अंधेरा छा जाता है। ठीक है, अगर मंचन के दृष्टिकोण से देखें तो, तो आपने देखा कि जो अंधेर नगरी का दूसरा अंक है वो बाजार का अंक है। उसमें हम आपने तमाम बाजार के दृश्यों को देखा, बेचने वालों को देखा और आखिर में जो गोवर्धन दास है वो क्या खरीद कर ले जाता है, वो मिठाई खरीद कर ले जाता है। सारी चीजें वो छोड़ देता है, कुछ नहीं बल्कि मिठाई लेकर जाता है। और कितना पैसा पाया है, सात पैसे पाया है और साढ़े तीन सेर मिठाई लेकर जाता है और गाते हुए जाता है। इसके बाद शुरू होता है तीसरा अंक। तीसरा अंक जो है वो जंगल का दृश्य है। ठीक है, जंगल का स्थान है, आपको इस तरीके से आपको बनाना पड़ेगा। ठीक है, पहला जो था बाह्य प्रांत, दूसरा बाजार का, और तीसरा अंक आप देख रहे हैं कि जंगल का स्थान है। महंत जी और नारायण दास एक ओर से राम भजो इत्यादि गाते हुए आते हैं, दूसरी ओर से गोवर्धन दास अंधेर नगरी गाते हुए आते हैं। यहाँ पर दृश्य देखिए, आप अगर थोड़ा बहुत रंगमंच देखे होंगे तो एक तरफ से नारायण दास और महंत जी आ रहे हैं, ठीक है, एम एन इनको मैं नोट कर लेता हूं। महंत और नारायण एक तरफ से आ रहे हैं और गोवर्धन दूसरे तरफ से आ रहा है, ठीक है, और सामने बैठे हुए हैं दर्शक बैठे हुए हैं, ये लोग आ रहे हैं। जहां महंत जी शुरुआत में पहले अंक में राम भजो राम भजो और राम की महिमा के बारे में बताया, तो उन लोगों के दिमाग में अभी वही आ रहा है कि राम आएंगे तो झोपड़ी का भाग खुल जाएगा और ऐसे ऐसे लोग गा रहे हैं।
ये तो आज का मैं बता दिया, उस जमाने में राम भजो राम भजो, ठीक है। और दूसरी तरी, तरीके तरफ से आ रहा है गोवर्धन दास, वो क्या गा रहा है, अंधेर नगरी टका सेर खाजा टक्का सेर भाजी, ठीक है, इस तरीके से वो गा रहा है। महंत, बच्चा गोवर्धन दास कह क्या भिक्षा लाया, गठरी तो भारी मालूम पड़ती है। अब देखिए महंत क्योंकि अनुभवी व्यक्ति है, गोवर्धन दास को देखते ही कहता है कि क्या भिक्षा लाया, और गठरी को देखने से ये लगता है कि भारी लग रही है, यानी कुछ उसमें है। गोवर्धन दास, बाबा जी महाराज बड़े माल लाया हूं, साढ़े तीन सेर मिठाई। और गोवर्धन दास का भी कॉन्फिडेंस एकदम हाई लेवल का है और कहता है कि बड़े माल लाया हूं, साढ़े तीन सेर मिठाई है। महंत, देखूं बच्चा, मिठाई की झोली अपने सामने रखकर खोलकर देखता है। वाह वाह बच्चा, इतनी मिठाई कहाँ से लाया, किस धर्मात्मा से भेंट हुई। अब बाबा महंत के दिमाग में सब सवाल आ रहे हैं कि इतनी मिठाई कहाँ से लाए, ये कोई धर्मात्मा व्यक्ति ही हो सकता है जो इतना दिल खोल के दे सकता है, क्योंकि लगता है कि इनके जीवन में इस तरीके से भिक्षा मिलने में कठिनाई हुई है, जिस हिसाब से गोवर्धन दास को सब बहुत अच्छे से मिल गया है। गोवर्धन दास, गुरुजी महाराज सात पैसे भीख में मिले थे, उसी से इतनी मिठाई मोल ली है, यानी खरीद ली है। महंत, बच्चा नारायण दास ने मुझसे कहा था कि यहाँ सब चीज टके सेर मिलती हैं, तो मैंने इसकी बात का विश्वास नहीं किया। बच्चा यह कौन सी नगरी है और इसका कौन राजा है जहाँ टका सेर भाजी और टके सेर ही खाजा है। अब वो महंत क्योंकि अनुभवी हैं, वो अपने दोनों शिष्यों की बातों को सुनकर थोड़ा सा चिंतित हो रहे हैं, कह रहे हैं कि यही बात नारायण दास भी कह रहा था कि यहाँ पर सब चीज टके सेर में ही मिल रहा है, तो आखिरकार ये कौन सी नगरी है जो दूर से बहुत सुंदर दिखाई पड़ रही थी और जैसा कि तुम कह रहे थे कि यहाँ के लोग बहुत ही धनवान भी लग रहे हैं, लेकिन एक ही मूल्य में सब कुछ यहाँ पर है, ये कौन सी नगरी है? गोवर्धन दास बताता है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। जिस गाने को वो गाता है और वही यहाँ पर बोल भी दिया। मान तो बच्चा ऐसी नगरी में रहना उचित नहीं है जहाँ टके सेर भाजी और टके ही सेर खाजा हो, ऐसी नगरी में लग रहा है कि रहना उचित नहीं होगा। एक चीज आप यहाँ पर देखिए, महंत चीजों को भांप लेता है। ऊपर में बताया गया लोभ को लेकर भी इन्होंने इस बात को कहा कि लोभ सभी पाप का मूल है, और यहाँ पर कहा गया कि जहां पर अगर एक ही दाम में सारी चीजें बिक रही हो तो ये मानकर चलिए कि कुछ वहां पर गड़बड़ होने वाला है। तो तीसरे दृश्य, तीसरे अंक में आप देख रहे हैं जंगल का जो दृश्य है, क्योंकि ये लोग बाबा महंत हैं तो जंगल में ही जाएंगे, इस चीज को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। वहां गए, जंगल का मतलब कि बगीचा टाइप का होगा। और दोहा है कि सेत सेत सब एक से जहां कपूर कपास, ऐसे देश कुदेश में कबहू न कीजिए वास। और एक दोहा का इस चीज को ध्यान में रखिए कि ये सब जो यहाँ पर पंक्तियां हैं दोहे में है। कहा गया कि सेत सेत यानी कि सफेद और सस्ता, जहां पर कपूर और कपास दोनों एक ही भाव में बिके, तो इस देश को देश में कभी नहीं रहना चाहिए। कोकिल बायस एक सम, पंडित मूर्ख एक। और उस नगरी में नहीं रहना चाहिए जहां पर कोयल और कौवा, बायस का अर्थ यहाँ पर कौवा का है, इसको ध्यान में रख लीजिए। मान लीजिए पंक्ति पूछ ली जाए और पूछ लिया जाए कि बायस का अर्थ क्या है, तो आप अगल बगल नहीं झांकेंगे, बल्कि आपको तुरंत दिमाग में आएगा कि Anuraj Hindi Academy में हमने पढ़ा था कि बायस का मतलब है कौवा। और कह रहे हैं कि कौवा और कोयल अगर दोनों एक ही बराबर हो जाएं तब तो बड़ी दिक्कत है। पंडित और मूर्ख दोनों एक समान हो जाएं, विद्वान और मूर्ख एक समान हो जाएं, तो ऐसे देश में, ऐसे नगर में नहीं रहना चाहिए। इंद्रायण दाड़िम विषय जहान नेक विवेक। और कह रहे हैं कि इंद्रायण मतलब जो भी इंद्रायण का अर्थ यहाँ पर है लाल रंग का कड़वा फल, ठीक है, आ, जिसको जैसे आप देखेंगे हनुमान, ऐसा कहा जाता है कि हनुमान जी जो अरुण यानी कि एकदम नवोदित सूर्य थे, उनको फल समझकर खाने की चेष्टा की थी, उसी से यहाँ पर अर्थ लगाया गया कि वो कोई तो फल है नहीं, लेकिन दाड़िम, दाड़िम का मतलब होता है अनार, ठीक है। इसी से रिलेटेड एक अलंकार भी पूछा जाता है कि नाक मोती का दाड़िम समझकर, इस तरीके से एक अलंकार आता है। आप लोगों के दिमाग में आ गया हो कि कौन सा अलंकार है। तो यहाँ पर कहा गया कि वो एक जो काल्पनिक फल और एक जो अनार का फल है, दोनों एक तरीके से दिखाई दे रहे हैं और अन्याय अन्याय में कोई अंतर ही ना हो, तो ऐसे देश कुदेश में कभी वास नहीं करना चाहिए, रहना नहीं चाहिए। बसिए ऐसे देश नहीं, ऐसे देश में नहीं रहना चाहिए। कनक वृष्टि जो है होए, ऐसे देश में नहीं रहना चाहिए जहां पर खाली धन की वर्षा हो, सोने की वर्षा हो, ऐसे देश में नहीं रहना चाहिए कि हम आएंगे तो एक लाख देंगे, हम आएंगे तो पंद्रह लाख देंगे, हम आएंगे तो एक करोड़ देंगे, हम आएंगे तो फ्री में कर देंगे, हम आएंगे तो ये कर देंगे, हम आएंगे तो वो कर देंगे। ऐसे नगर में नहीं बसना चाहिए, ये लंबे समय के लिए सही नहीं है। प्रिय विद्यार्थियों, ये आज की रचना नहीं है बल्कि सन अठारह सौ इक्यासी की है, इसीलिए कुछ रचनाएं कालजयी कृतियों में शामिल हो जाती हैं। अंधेर नगरी भी उसी में है। और महंत जी ने इस चीज को कह दिया कि अगर जहां पर सब चीज एकदम फ्री फ्री हो जाए और एक ही दाम में हो जाए तो फिर वहां पर नहीं रहना चाहिए, वो जल्दी वहां पर कुछ आ, घटना घटने वाली हो सकती है। तो कहते हैं आगे चलकर कि सो बच्चा चलो यहाँ से, ऐसी अंधेर नगरी में हजार मन मिठाई मुफ्त की मिले तो किस काम की, यहाँ एक क्षण नहीं रहना। ये देखिए, कहते हैं कि ऐसी अंधेर नगरी में हजार मन मिठाई अगर फ्री में भी मिलेगी तो वो किस काम की, बिना कर्म किए, बिना मेहनत किए।
अगर कोई चीज़ मिल जा रही है तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है। और कई बार हम भी इस चीज़ का आभास करते हैं, बहुत सारे विद्यार्थी तुरंत झटके में कमेंट्स करके चले जाते हैं कि इसकी अगर पीडीएफ आप दे देते तो मैं मालामाल हो जाता। इसीलिए फ्री का तो आप देखिए कंटेंट, लेकिन फ्री में पीडीएफ या फिर पीडीएफ की मांग ही मत कीजिए, पढ़िए। तो खैर यहाँ पर आपको पंक्ति ध्यान में रखना है कि ऐसी अंधेर नगरी में हजार मन, तुम तो साढ़े तीन सेर लाए हो तो खुश हो, लेकिन अगर हजार मन भी मिलेगा तो मैं तो यहाँ से चला जाऊंगा। गोवर्धन दास, गुरुजी ऐसा तो संसार भर में कोई देशी नहीं है जो दो पैसा पास रहने ही से मजे में पेट भरता है, मैं तो इस नगरी को छोड़कर नहीं जाऊंगा। क्योंकि गोवर्धन दास खाने पीने वाला है, पेटू किस्म का आदमी है। वो बोल रहा है कि आप लोग भले चले जाइए, मैं तो इसको छोड़कर नहीं जाऊंगा। और जगह दिन और बोलता है कि और जगह दिन भर मांगो तो भी पेट नहीं भरता, वरंच बाजे बाजे दिन उपवास करना पड़ता है, सो मैं तो यहीं रहूंगा। वो निश्चित कर लेता है कि महंत और नारायण दास भले चले जाएं, लेकिन मैं तो यहीं रहूंगा, क्योंकि मुझे इस चीज का अनुभव है कि कई जगहों पर मैं दिन भर मांगता रहा लेकिन पेट नहीं भरा, और यहाँ पर तो कम समय में ही वरंच बाजे बाजे, यहाँ पर आप देख रहे हैं एक शब्द आया हुआ है, इसका मतलब है कि किसी किसी दिन उपवास भी करना पड़ता, मैं तो नहीं जाऊंगा। महंत, देख बच्चा पीछे पछताएगा। महंत क्योंकि अनुभवी व्यक्ति है, वो बोलता है कि बच्चा नई बात मानोगे तो पश्चाताप करोगे। गोवर्धन दास, आपकी कृपा से कोई दुख न होगा, मैं तो यही कहता हूं कि आप भी यहीं रहिए। गोवर्धन दास भी कह रहा है कि अगर आप रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि समय समय पर आप गाइडेंस कर दे रहे हैं। महंत, मैं तो इस नगरी में अब एक क्षण भी नहीं रहूंगा। ये देखिए, अगर कथन आ जाएगा तो किसका बताएंगे आप? महंत का। वो कह रहा है कि मैं तो इस नगरी में अब एक क्षण भी नहीं रहूंगा, देख मेरी बात मान, नहीं तो पीछे पछताएगा। मैं तो जाता हूं, पर इतना कहे जाता हूं कि कभी संकट पड़े तो हमारा स्मरण करना। महंत इस बात को कहकर चला जाता है कि मैं तो कह रहा हूं कि तुम चलो, लेकिन नहीं जा रहे हो, तो अगर कभी संकट आएगा तो जरूर मुझे याद करना। गोवर्धन दास, प्रणाम गुरुजी, मैं आपका नित्य ही स्मरण करूंगा, मैं तो फिर भी कहता हूं कि आप भी यहीं रहिए। दोनों आप देख रहे हैं कि वो उसको रुकने के लिए बोल रहा है, वो उसको जाने के लिए कह रहा है। यहाँ पर गोवर्धन दास जो कि कह रहा है कि मैं तो हमेशा आपको याद करता रहूं। महंत जी नारायण दास के साथ जाते हैं, गोवर्धन दास बैठकर मिठाई खाता है। यवनिका गिरती है, यानी कि फिर से एक बार पर्दा यहाँ पर गिरता है, यानी यहाँ पर यह अंक खत्म हो जा रहा है। महंत जी किसके साथ जाते हैं तीसरे अंक में? नारायण दास के साथ। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जितने भी यहाँ पर संवाद हो रहे हैं, या तो वो महंत के हैं या फिर गोवर्धन दास के। तो एक आपको आइडिया लगाना पड़ेगा कि नारायण दास जो है वो थोड़ा कम बोलता है, गोवर्धन दास कुछ ज्यादा बोलता है और ज्यादा उसका वार्तालाप है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर इस प्रहसन को आप पूरा नहीं भी पढ़े हो तो इस ट्रिक को या इस क्लू को या संकेत को आप जरूर ध्यान में रखिए कि गोवर्धन दास का संवाद परीक्षा में आने का ज्यादा चांस है। अब शुरू होता है चौथा अंक। चौथा अंक आप देख रहे हैं कि स्थान दिया है राज्यसभा, ठीक है, आपको ध्यान में रखना हुआ है प्रांत, बाजार का दृश्य, जंगल का दृश्य, फिर हो गया स्थान जो राज्यसभा है, ठीक, राज्यसभा यहाँ पर है। अब राज्यसभा से ही लग रहा है कि यहाँ पर राजा होंगे, मंत्री होंगे और नौकर लोग होंगे, ठीक। तो जिस राजा के बारे में महंत और गोवर्धन दास आपस में बात कर रहे थे, उसी के राज्यसभा का जिक्र यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने चौथे अंक में किया है। तो क्या है यहाँ पर, राजा, मंत्री और नौकर लोग अपने अपने जगह पर बैठे हुए हैं, यानी राजा ऊंची कुर्सी पर बैठे होंगे, फिर मंत्री बैठे होंगे, फिर नौकर लोग हैं, इस तरीके से होगा राज्यसभा, ठीक। एक सेवक चिल्लाकर, यहाँ पर देख रहे हैं एक सेवक आता है चिल्लाकर, पान खाइए महाराज। राजा पिनक से चौक के घबराकर उठता है, क्या कहा, सुपनखा आई महाराज, भागता है। और देखिए सेवक चिल्लाते हुए आ रहा है तो कह रहा है कि पान खाइए महाराज, तो वो पिनक शब्द है, मतलब वो हल्का नशे में है, हल्का नशा जिसको कहा सकता है पिनक, और घबरा जाता है और उठता है, तो पूरी बात भी नहीं सुना है और बोलता है क्या कहा, सुपनखा आइए महाराज, और फिर भागता है। मंत्री राजा का हाथ पकड़, दृश्य को आपको ध्यान में रखना है कि एक सेवक आता है, जोर से चिल्लाता है, राजा हड़बड़ा जाता है और अनाप शनाप बकने लगता है। क्यों? क्योंकि वो नशे में। महाराज मंत्री, मंत्री जो है राजा का हाथ पकड़ लेता है। नहीं नहीं, यह कहता है कि पान खाइए महाराज। राजा दुष्ट लुच्चा पाजी, नाहक हमको डरा दिया। मंत्री इसको सौ कोड़े लगे। और राजा को जब वो कहता है कि नहीं ये तो पान खाने के लिए कह रहा है, तो इसको देखिए तीन शब्द यहाँ पर प्रयोग किया है, दुष्ट, लुच्चा और पाजी। ये तीनों शब्द शायद राजा के जबान पर हमेशा रहते हैं। कहता है कि नाहक मतलब अकारण ही हमें डरा दिया, यानी शुरुआत से ही लग रहा है कि राजा किस तरीके का है, डरपोक किस्म का है, या फिर निर्णय लेने की स्थिति में नहीं है। कहता है कि अकारण ही हमको डरा दिया। इसको आदेश दिया मंत्री को कि इसको सौ कोड़े लगे, मतलब कुछ दंड दिया जाए, क्यों डराया मुझे। अब क्या है, मंत्री महाराज इसका क्या दोष है, न तो तमोली पान लगा कर देता न यह पुकारता। अब देखिए कारण दूसरे को थोप दिया गया, कह रहा है कि जो सेवक है जो पान लाया है उसकी कोई गलती नहीं है, जो तमोली है अगर वो पान लगाकर नहीं देता तो शायद ये इतना हल्ला करता हुआ चिल्लाता हुआ नहीं आता, इसका कोई दोष नहीं है। यानी आप देख रहे हैं मंत्री राजा से कुछ ज्यादा समझदार दिख रहा है। राजा अच्छा तमोली को दो सौ कोड़े लगे। अब पान इसको सेवक को छोड़कर वो बोलता है कि तमोली को ही दो सौ कोड़े लगे। मंत्री पर महाराज आप पान खाइए सुनकर थोड़े ही डरे हैं, आप तो सुपनखा के नाम से डरे हैं, सुपनखा की सजा हो। तो बोला है कि पान से थोड़े डरे, सुपनखा से डर गए। राजा घबरा कर फिर वही नाम। मंत्री तुम बड़े खराब आदमी हो, हम रानी से कह देंगे कि मंत्री बेर बैर तुमको सौत बुलाने चाहता है।
नौकर नौकर शराब। अब यहाँ पर राजा कह रहा है कि तुम बहुत खराब आदमी हो, हम रानी से कह देंगे, यानी कि कहता है कि रानी से कह देंगे कि मंत्री जो है वो बेर बेर मतलब बार बार कहता है कि हम दूसरी शादी करेंगे, सौत बुलाने को चाहता है, यानी कि रानी मंत्री के ऊपर गुस्सा हो उनको कंट्रोल करें। यहाँ पर लग रहा है कि जो राजा है मंत्री पर ज्यादा कंट्रोल नहीं कर पाता है, इसलिए रानी को बीच में ला रहा है वो। और फिर आवाज लगाता है नौकर नौकर शराब। दूसरा नौकर एक सुराही में से एक गिलास में शराब उलझ, उझल, उझल कर देता है, लीजिए महाराज पीजिए महाराज। ठीक है, तो सुराही में से वो एक गिलास में से देता है उसको कुल मिलाकर, ठीक है, पीने के लिए। रा, राजा मुंह बनाकर, मुंह बना बनाकर पीता है। अब मुंह बना बनाकर कैसे पिया जाता है, ठीक है, आप लोगों ने शायद किसी को देखा होगा सिगरेट पीते हुए भी लोग मुंह बना बनाकर पीते हैं, और यहाँ पर शराब वो भी मुंह बना बनाकर पी रहा है। और दे, यानी कि ऑर्डर दे रहा है कि और दो। नेपथ्य में दुहाई है दुहाई है का शब्द होता है। अब यहाँ पर नेपथ्य शब्द का प्रयोग है, यानी कि मंच पे राजा, मंत्री, नौकर, शराब परोसने वाला सभी मौजूद हैं और पीछे से आवाज आती है, यानी पर्दा जो है उसके पीछे से, यानी ये जो पर्दा है इसके पीछे से आवाज आती है दुहाई है दुहाई। कौन चिल्लाता है, पकड़ लाओ। दो, दो नौकर एक फरियादी को पकड़ लाते हैं। फरियादी, दुहाई है महाराज दुहाई है, हमारा न्याय हो। राजा, चुप रहो, तुम्हारा न्याय यहाँ ऐसे होगा कि जैसा जम के यहाँ भी न होगा। जम मतलब यमराज। वो कहता है कि चुप रहो, हम तो न्याय ऐसा करेंगे कि ऐसा न्याय यमराज के यहाँ भी नहीं होता होगा। बोलो क्या हुआ? फरियादी, महाराज कल्लू बनिया की दीवार गिर पड़ी सो मेरी बकरी उसके नीचे दब गई, दुहाई है महाराज न्याय हो। राजा नौकर से, कल्लू बनिया की दीवार को भी अभी पकड़ लाओ। राजा भी उसी तरीके का है, जिस किसी को देखता है कि इसमें इसका दोष है उसको लाने का प्रयास करता है वो, क्योंकि निर्णय लेने की स्थिति में नहीं है, तो आदेश देता है कि कल्लू बनिया के दीवार को पकड़ कर लाओ। ठीक है। मंत्री, महाराज दीवार नहीं लाई जा सकती। राजा, अच्छा उसका भाई, लड़का, दोस्त, आशना जो हो उसको पकड़ लाओ। तो आशना शब्द का यहाँ पर प्रयोग है संबंधी, यानी कि जो भी रिश्तेदार हो। अक्सर आप देखते हैं कि कोई घटना होती है तो जो मूल घटना को अंजाम देने वाला व्यक्ति होता है, अगर वो पकड़ में नहीं आता है तो उसके भाई, दोस्त, लड़का और जो भी संबंधी रिश्तेदार हैं उनको भी पकड़ा जाता है, परेशान किया जाता है। क्योंकि अंधेर नगरी और अंधेर चौपट राजा जैसे अगर वहां पर न्याय देने वाले होंगे तो फिर यही स्थिति होगी। तो राजा आदेश देता है कि ठीक है, दीवार नहीं लाई जा रही है तो उसका कोई भाई होगा, लड़का होगा, दोस्त होगा, संबंधी होगा, उसको पकड़ कर लाओ। मंत्री, महाराज दीवार ईंट चूने की होती है, उसको भाई बेटा नहीं होता। राजा, अच्छा कल्लू बनियों को पकड़ लाओ। नौकर लोग दौड़कर बाहर से बनियों को पकड़ लाते हैं। क्यों बे बनी, इसकी लड़की नहीं बरकी क्यों दबकर मर गई। यानी जो राजा है वो उच्चारण भी शुद्ध नहीं करता है, यानी कि लड़खड़ा जाता है क्योंकि वो शराब पिया हुआ है, ठीक है ना, तो नशे में है। तो वो कहता है कि लड़की नहीं बरकी, यानी बकरी क्यों दबकर मर गई। मंत्री उसको सुधारता है, बरकी नहीं महाराज बकरी। राजा हाँ हाँ बकरी क्यों मर गई बोल, नहीं अभी फांसी देता हूँ। कल्लू महाराज मेरा कुछ दोष नहीं, कारीगर ने ऐसी दीवार बनाई कि गिर पड़ी। अब वो कारीगर की बात आई तो राजा बोलता है अच्छा इस मल, मल्लू को तोड़ दो, कारीगर को पकड़ लाओ। कल्लू जाता है, ठीक है, लोग कारीगर को पकड़ लाते हैं, क्यों बे कारीगर, इसकी बकरी किस तरह मर गई। कारीगर महाराज मेरा कुछ कसूर नहीं, चूने वाले ने ऐसा बोदा चूना बनाया कि दीवार गिर पड़ी। बोदा मतलब घटिया, घटिया जिसको हम बोलते हैं, यानी खराब क्वालिटी का चूना बनाया कि जिससे दीवार मजबूत नहीं रही, गिर गई। वो बांगर सीमेंट से शायद दीवार नहीं बनी हुई थी। आप देखते होंगे एक ऐड आता है बांगर सीमेंट, और जिसको लोहे से भी तोड़ने पर नहीं टूटता है, ठीक है, तो शायद उस तरीके का नहीं बना था। राजा अच्छा इस कारीगर को बुलाओ, नहीं नहीं निकालो, उस चूने वाले को बुलाओ। कारीगर निकाला जाता है, चूने वाला पकड़कर लाया जाता है। क्यों बे खैर सुपारी चूने वाले, इसकी कुबरी कैसे मर गई। चूने वाला महाराज मेरा कुछ दोष नहीं, भिस्ती ने चूने में पानी ढेर दे दिया, इसी से चूना कमजोर हो गया। अब भिस्ती को इसमें दोषी दे दिया गया। राजा अच्छा चुन्नी लाल को निकालो, भिस्ती को पकड़ो। चूने वाला निकाला जाता है, भिस्ती लाया जाता है। क्यों बे भिस्ती, गंगा जमुना की किश्ती, इतना पानी क्यों दिया कि इसकी बकरी गिर पड़ी और दीवार दब गई। अब देख रहे हैं आप, क्योंकि वो नशे में है, नशे में उसको पता नहीं है कि क्या बोल रहा है। आप लोग समझ पा रहे होंगे। अगला है कि भिस्ती महाराज गुलाम का कोई कसूर नहीं, कसाई ने मसक इतनी बड़ी बना दी कि इसमें पानी ज्यादा आ गया। मसक एक तरीके से आप देखेंगे कसाईयों के पास एक मसक होती है, ठीक है, जो चमड़े की होती है, उसी को बोल रहा है कि इतनी बड़ी बना दी कि इसमें ज्यादा पानी आ गया। मतलब हर व्यक्ति अपना दोष न देकर दूसरे को दे रहा है। राजा अच्छा कसाई को लाओ, भिस्ती को निकालो। लोग भिस्ती को निकालते हैं, कसाई को लाते हैं। क्यों बे कसाई, मशक ऐसी क्यों बनाई कि दीवार लगाई बकरी दबाई। यहाँ पर भी लड़खड़ा रहा हो कसाई। महाराज गडेरिया ने टके सिर पर ऐसी बड़ी भेड़ मेरे हाथ बेची कि उसकी मशक बड़ी बन गई। अब यहाँ पर गडेरिया को दोष दे दिया जा रहा है कि उसकी भेड़ ही बहुत बड़ी थी, यानी कि आप देख रहे हैं कि तर्क कुतर्क बिल्कुल किया जा रहा है। तो नॉर्मली इसमें कुछ समझाने की बात नहीं है। गडेरिया यहाँ पर जो शब्द प्रयोग किया गया है एक खास जाति विशेष के लिए है, आज इसको कि हम वर्तमान समय में पाल जाति के नाम से जानते हैं। राजा अच्छा कमाई को, अच्छा कसाई को निकालो, गडेरियों को लाओ। ठीक है, अब अब गडेरिया को लाया जाता है, कसाई को निकाला जाता है। क्यों बे ऊख पौड़े के गड़ेरिए, ऐसी बड़ी भेड़ क्यों बेचा कि बकरी मर गई? गड़ेरिया, महाराज उधर से कोतवाल साहब की सवारी आ गई, सो उसको देखने में मैंने छोटी बड़ी भेड़ का ख्याल नहीं किया, मेरा कुछ कसूर नहीं है। राजा, अच्छा इसको निकालो, कोतवाल को अभी सरब मुहर पकड़ लाओ। यहाँ पर देखिए, इस प्रश्न को पढ़ाने का मेरा एक उद्देश्य ये भी था कि कठिन शब्दों को आप जरूर समझ जाएं, ताकि वो एग्जाम में आए तो आप आसानी से बता दें। सरब मुहर का यहाँ पर जो अर्थ है, इसका मतलब है तुरंत पकड़ लाओ, ठीक है, तुरंत पकड़ लाओ। गड़ेरिया निकाला जाता है, कोतवाल पकड़ा जाता है। क्यों बे कोतवाल, तैने सवारी ऐसी धूम से क्यों निकाली कि गड़ेरिया ने घबराकर बड़ी भेड़ बेची जिससे बकरी गिरकर कल्लू बनिया दब गया। आप देख रहे हैं यहाँ पर वही जो लड़खड़ाहट है, और न सिर्फ ये राजा की लड़खड़ाहट है बस, बल्कि उस शासन की लड़खड़ाहट की तरफ भी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने व्यंग किया है। पढ़ने में हंसी आती है, लेकिन कई बार व्यंग जो होता है वो सटीक अपने लक्ष्य पर चोट पहुंचाता है। कोतवाल, महाराज महाराज, मैंने तो कोई कसूर नहीं किया, मैं तो शहर के इंतजाम के वास्ते जाता था। मंत्री, आप ही आप, यह तो बड़ा गजब हुआ, ऐसा न हो कि यह बेवकूफ इस बात पर सारे नगर को फूंक दे या फांसी दे दे। क्योंकि जैसे ही जो कोतवाल है वो शहर के बारे में चर्चा किया तो उसमें मंत्री को भी लगा कि अब हम भी सेफ जोन में नहीं है, हमारे ऊपर भी खतरा आ सकता है। और वो गुस्सा कर कहता है कि अब तो यहाँ पर इसको रोकना ही पड़ेगा, नहीं तो बात बढ़ती जा रही है। और बीच में टोक दे रहा है कोतवाल से, यह नहीं तुमने ऐसे धूम से सवारी क्यों निकाला? राजा, हाँ हाँ यही नहीं, तुमने ऐसे धूम से सवारी क्यों निकाला कि उसकी बकरी दबी? कोतवाल, महाराज महाराज। राजा, कुछ नहीं, महाराज महाराज, ले जाओ कोतवाल को अभी फांसी दो। दरबार बर्खास्त। और इसके बाद उनको लगता है कि जो असली दोषी था कोतवाल वो पकड़ा गया है और दरबार यहाँ पर जो राज्यसभा है वो बर्खास्त होती है, मतलब उसको खत्म कर दिया जाता है, मतलब कि आज की कार्यवाही खत्म हुई। ये थी न्याय व्यवस्था उस अंधेर नगरी की। आपने भी देखा होगा, लोग एक तरफ कोतवाल को पकड़कर ले जाते हैं, दूसरी ओर से मंत्री को पकड़कर राजा जाते हैं, क्योंकि राजा जो है वो पूरे नशे में है, तो मंत्री को पकड़कर जाते हैं और ये वनिका गिरती है, यानी पर्दा क्या है, गिर जाता है, यानी यहाँ पर ये अंक खत्म होता है। अब शुरू होता है पांचवा अंक, जो स्थान है अरण्य का। अरण्य का मतलब भी होता है जंगल ही होता है, ठीक है। तो पांचवा स्थान आप देख रहे हैं अरण्य का, और क्योंकि जो भी साधु संत हैं वो सब जंगल की तरफ हैं, लेकिन यहाँ पर पर्दे पर अरण्य दिखाया गया है। गोवर्धन दास गाते हुए आते हैं।
गोवर्धन दास गाते हुए आते हैं, क्या गाते हैं? जो कि राग काफी पर आधारित है। काफी एक राग है। जब आप भ्रमर गीत सार पढ़ेंगे तो उसमें भी अलग अलग तरीके की रागों का प्रयोग किया गया है। तो गोवर्धन दास आते हैं गाते हुए क्या? अंधेर नगरी अनबूझ राजा, टका शेर भाजी टका शेर खाजा, नीच ऊंच सब एक ही ऐसे, जैसे भंडुए पंडित तैसे। यानी कि सब समान है। कुल मर्याद न मान बढ़ाई, सबय एक से लोग लुगाई, जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। देखिए ये पंक्ति काफी इंपॉर्टेंट है। कई बार कहा जाता है कि ये रामानंद द्वारा लिखी गई है, कई जगह पर इसको कबीर से जोड़ दिया जाता है। यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भी इस पंक्ति का प्रयोग किया है कि जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। वेश्या जोरू एक समाना, बकरी गऊ एक करी जाना, साचे मारे मारे डोले, छली दुष्ट सिर चढ़ी चढ़ी बोले। जो सच्चे लोग हैं उनको दंड दिया जा रहा है और जो छली हैं, दुष्ट हैं, और उनका महिमामान किया जा रहा है। प्रगट सभ्य अंतर छलधारी, सोई राजसभा बल भारी। ऐसे बात को गा रहे हैं। साच कहे ते पनही खावे, पनही मतलब जूता। जिस जिसने सच्ची बातें कही सबको जूते खाने पड़े। झूठे बहुविध पदवी पावे, और जो झूठे लोग हैं उनका प्रमोशन हो रहा है, उनको बड़े बड़े पदवी को दिया जा रहा है। छलियन के एका के आगे लाख कहो एकहू नहीं लागे, भीतर होई मलिन की कारो। और कहा गया कि भीतर वो क्या है, गंदगी है, लेकिन सामने से वो साफ दिखाई दे रहा है। चाहे बाहर रंग चटकारो, भीतर से गंदगी है लेकिन बाहर से पूरा तड़क भड़क है। धर्म अधर्म एक दर्शाई, राजा करे सो न्याय सदाई, भीतर स्वाहा बाहर सादे, राज करही अगले अरु प्यादे, अंधाधुंध मचो सब देसा, मानहु राजा रहत विदेशा। गौ द्विज श्रुति आदर नहीं कोई, गाय को, पंडित को, वेद विद्वान को कोई यहाँ पर आदर नहीं। मानव नृपति विधर्मी कोई, ऊंच नीच सब एक ही सारा, मानव ब्रह्म ज्ञान विस्तारा। अंधेर नगरी अनबूझ राजा, टका सेर भाजी टका सेर खाजा। और बैठकर मिठाई खाता है और ये सारी बातें वो कहता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि गोवर्धन दास के बहाने भारतेंदु हरिश्चंद्र ने तत्कालीन सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक परिस्थितियों के बारे में चर्चा की हुई है और यहाँ तक कि जो भी न्याय की व्यवस्था है उसके बारे में भी उन्होंने बताया। मिठाई खाता है, इसके बाद कहता है गुरुजी ने हमको नाहक यहाँ रहने को मना किया था, माना कि देश बहुत बुरा है, पर अपना क्या, अपने किसी राजकाज में थोड़े हैं कि कुछ डर है। रोज मिठाई चाभना, मजे से आनंद से राम भजन करना। मिठाई चाभना शब्द का प्रयोग यहाँ पर, चाभना मतलब भर पेट खाना, यानी छक कर खाना जिसको कहा जाता है कि खाते खाते एकदम से लोट पोट हो जाना, ठीक है। तो और आनंद के साथ राम भजन करना। मिठाई खाता है, चार प्यादे चार ओर से आकर उसको पकड़ लेते हैं।
क्योंकि वो अभी गलत किसको मान रहा है? गुरुजी महंत को मान रहा है कि वो गलत थे, मैं सही था, आनंद के साथ हूँ। तब तक एक टर्निंग मोड़ आता है, एक घटना आती है, चार प्यादे चार ओर से आकर उसको पकड़ लेते हैं। पहला प्यादा, चल बे चल, बहुत मिठाई खाकर मुटाया है, आज पूरी हो गई। दूसरा प्यादा, बाबा जी चलिए, नमो नारायण कीजिए। गोवर्धन दास घबरा कर, हैं यह आफत कहाँ से आई? अरे भाई मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो मुझको पकड़ते हो? पहला प्यादा, आपने बिगाड़ा है या बनाया है, इसे क्या मतलब, अब चलिए फांसी चढ़िए। गोवर्धन दास, फांसी? अरे बाप रे बाप, फांसी! मैंने किसकी जमा लूटी है कि मुझको फांसी? मैंने किसके प्राण मारे कि मुझको फांसी? क्योंकि गोवर्धन दास साधु संत है और उसको ये है कि उसको अपना जीवन किसी से किसी तरीके से जीना है। तो वो कहता है कि किस तरीके की फांसी, हमने किसकी जमा लूटी है, किसका कोष लूटा है, किसकी धनराशि लूटी है, हमने तो केवल अपना पेट भरने का प्रयास किया है, मुझको किस तरीके की फांसी? दूसरा प्यादा, आप बड़े मोटे हैं इस वास्ते फांसी होती है। गोवर्धन दास, मोटे होने से फांसी, यह कहाँ का न्याय है? अरे हंसी फकीरों से नहीं करनी होती। गोवर्धन दास कई जगहों पर उसको लगता है कि लोग इससे हंसी मजाक कर रहे हैं। यहाँ पर भी कह रहा है कि हंसी फकीरों से नहीं करनी चाहिए। पहला प्यादा, जब सूली चढ़ लीजिएगा तब मालूम होगा कि हंसी है कि सच, सीधी राह से चलते हो कि घसीट कर ले चले। गोवर्धन दास, अरे बाबा क्यों बेकसूर का प्राण मार, मारते हो, भगवान के यहाँ क्या जवाब दोगे? पहला प्यादा, भगवान को जवाब राजा देगा, हमको क्या मतलब, हम तो हुक्मी बंदे हैं। हुक्मी बंदे मतलब हमें तो आदेश दिया गया है, ठीक है, मतलब हुक्म बजाने वाले हैं, आदेश को मानने वाले हैं। गोवर्धन दास, तब भी बाबा बात क्या है कि हम फकीर आदमी को नाहक फांसी देते हो? पहला प्यादा, बात यह है कि कल कोतवाल को फांसी का हुक्म हुआ था, जब फांसी देने को उस, उसको ले गए तो फांसी का फंदा बड़ा हुआ, क्योंकि कोतवाल साहब दुबले हैं। हम लोगों ने महाराज से अर्ज किया, इस पर हुक्म हुआ कि एक मोटा आदमी पकड़कर फांसी दे दो, क्योंकि बकरी मारने के अपराध में किसी न किसी को सजा होनी जरूर है, नहीं तो न्याय न होगा। इसी वास्ते तुमको ले जाते हैं कि कोतवाल के बदले तुमको फांसी दे दें। और आप देख रहे हैं कि वहां पर न्याय देने का क्या सिस्टम है कि किसी न किसी को दोषी निर्दोषी गुनाह बेगुनाह किसी को भी आ, न्याय के बदले में कुछ भी सजा देकर बताया जाएगा कि न्याय दे दिया गया है। गोवर्धन दास कहता है तो क्या और कोई मोटा आदमी इस नगर भर में नहीं मिलता जो मुझ अनाथ फकीर को फांसी देते हैं? पहला प्यादा, इसमें दो बात है, एक तो नगर भर में राजा के न्याय के डर से कोई मुटाता ही नहीं, दूसरे और किसी को पकड़े तो वह न जाने क्या बात बनावे कि हम ही लोगों के सिर कहीं न कहीं घर आए, और फिर इस राज में साधु महात्मा इन्हीं लोगों की तो दुर्दशा है, इससे तुम्ही को फांसी देंगे।
तो ये असली जो बात थी, वहाँ के लोग भी बहुत सतर्क हैं। वो राजा के स्वभाव से या फिर उसके न्याय की प्रकृति से बहुत ही परिचित हैं, इसलिए बात बनाने में लोग बहुत माहिर भी हैं और उसमें अपने फंसने के जगह पर दूसरे को फंसा देते हैं, जैसा कि ऊपर आपने राज्यसभा में पूरा देखा। तो कहा गया कि यहाँ इस राज में साधु महात्मा इन्हीं लोगों की तो दुर्दशा है, इससे तुम्ही को फांसी होगी। गोवर्धन दास, दुहाई परमेश्वर की, अरे मैं नाहक मारा जाता हूँ, अरे यहाँ बड़ा ही अंधेर है, अरे गुरुजी महाराज कहाँ कहा मैंने न माना, उसका फल मुझको भोगना पड़ा। गुरुजी कहाँ हो, आओ मेरे प्राण बचाओ, अरे मैं बेअपराध मारा जाता हूँ, गुरुजी गुरुजी। क्योंकि देखिए इसे नाटक में कार्य कारण सिद्धांत को केंद्र में रखा गया है। गुरुजी ने बोला था गोवर्धन दास को कि बेटा अगर तुमको मेरी जरूरत पड़ेगी तो मुझे जरूर याद करना जब भी संकट में रहोगे। तो यहाँ पर देखिए संकट आ गया गोवर्धन दास को और वो याद कर रहा है, कह रहा है कि मैं नाहक मारा जा रहा हूँ, बेअपराध हूँ, गुरुजी मुझे बचाइए। गोवर्धन दास चिल्लाता है, प्यादे उसको पकड़कर ले जाते हैं और यवनिका गिरती है, यानी पर्दा यहाँ पर गिर जाता है, यानी बंद हो जाता है। इसके बाद छठा अंक शुरू होता है, जो अंक है शमशान का, और इस अंक को आना ही था। ठीक है, छठा अंक शमशान का है। गोवर्धन दास को पकड़े हुए चार सिपाहियों का प्रवेश। चार सिपाही उसको पकड़कर मतलब टांग कर ले जा रहे हैं, आसानी से वो नहीं जा रहा है। गोवर्धन दास चिल्लाते हुए, हाय बाप रे, मुझे बेकसूर ही फांसी देते हैं, अरे भाइयों कुछ तो धर्म विचारो, अरे मुझ गरीब को फांसी देकर तुम लोगों को क्या लाभ होगा, अरे मुझे छोड़ दो, हाय हाय। रोता है और छुड़ाने का यत्न करता है, मतलब खींचातानी करता है, और जो भी उसके मन में आ रहा है, अक्सर कोई भी निर्दोष व्यक्ति पकड़ा जाएगा तो यही बातें कहेगा। और ध्यान में रखिए इन बातों को किसने कहा, गोवर्धन दास ने कहा है। पहला सिपाही, अबे चुप रह, सिपाहियों की भाषा शैली देखिए, चुप रह, राजा का हुक्म भला कहीं टल सकता है, यह तेरा आखिरी दम है, राम का नाम ले, बेफायदा शो क्यों शोर करता है, चुप रह। गोवर्धन दास, हाय मैंने गुरु जी का कहना न माना, उसी का यह फल है, गुरु जी ने कहा था कि ऐसे नगर में न रहना चाहिए, यह मैंने न सुना। उन्होंने पहले ये बता दिया था कि लालच मत करो नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। अरे इस नगर का नाम ही अंधेर नगरी और राजा का नाम चौपट है, तब बचने की कौन आशा है। अरे इस नगरी में ऐसा कोई धर्मात्मा नहीं है जो इस फकीर को बचावे। गुरुजी कहाँ हो, बचाओ बचाओ गुरुजी गुरुजी। रोता है, सिपाही लोग उसे घसीटते हुए ले चलते हैं। गुरुजी और नारायण दास आते हैं। इसके बाद क्या है, चिल्ला रहा है और अपने गुरुजी को बुला रहा है, ठीक है। और इसी बीच वो लोग मंच पे आते हैं। गुरु, अरे बच्चा गोवर्धन दास, तेरी यह क्या दशा है। गोवर्धन दास गुरु को हाथ जोड़कर, गुरुजी दीवार के नीचे बकरी दब गई तो इसके लिए मुझे फांसी देते हैं गुरुजी, बचाओ। पूरी बात बताता है वो। गुरु, अरे बच्चा मैंने तो पहले ही कहा था कि ऐसे नगर में रहना ठीक नहीं, तैने मेरा कहना नहीं सुना।
मैंने तैने शब्द का प्रयोग आप देख रहे हैं, यानी कि शुरुआती खड़ी बोली का एक तरीके से प्रहसन है। इसमें कहीं ना कहीं ब्रज भाषा और उस समय की जो भी भाषा है उनका प्रभाव साफ साफ से दिखाई पड़ रहा है। जैसे पहले शब्द को भी आप देख रहे हैं उसी टाइप का, अब तो होता कि पहले ही कहा था। गोवर्धन दास कहता है कि मैंने आपका कहना नहीं माना, उसी का यह फल है मिला, आपके सिवा अब ऐसा कोई नहीं जो रक्षा करे, आप ही का हूं, आपके सिवा और कोई नहीं। पैर पकड़कर रोता है। गुरु, कोई चिंता नहीं, नारायण सब समर्थ है। भौं चढ़ाकर सिपाहियों से, भौं चढ़ाना, भौवें चढ़ाकर, भौवें चढ़ाकर, सुनो मुझको अपने शिष्य को अंतिम उपदेश देने दो, तुम लोग तनिक किनारे हो हो जाओ, देखो मेरा कहना न मानोगे तुम्हारा भला न होगा। अब यहाँ पर गुरु यानी जो महंत हैं वो अनुभवी हैं और वो यहाँ पर अपने अनुभव का पूरा फायदा उठाते हैं और सिपाहियों को भाव चढ़ाकर कहते हैं कि तुम लोग थोड़ा सा अलग हट जाओ, क्योंकि अब मेरे शिष्य के जाने का समय है, तो अंतिम उपदेश मैं देना चाहता हूँ। सिपाही, नहीं महाराज हम लोग हट जाते हैं, आप बेशक उपदेश दीजिए। सिपाही हट जाते हैं। गुरु जी चेले के कान में कुछ समझाते हैं। आप देखेंगे मंच पे इसको कहा जाता है कि जब दो पात्र आपस में बातचीत करते हैं और दर्शक दर्शक जो है वो सोचते हैं कि आखिरकार क्या बात हो रही है, यही दोनों एक्ट करते हैं कि कुछ कहा जा रहा है। अब जो कान में कह रहे हैं उसको अब प्रकट करके गोवर्धन दास कह रहे हैं, तब तो गुरुजी हम फांसी चढ़ेंगे। अब कान में क्या बोला, दर्शक, राजा और जितने भी सिपाही इत्यादि हैं सब सोचते हैं कि क्या बतिया रहे हैं। और बहुत पहले राजनीति में भी एक बड़ा चलता था कि फला फला के कान में क्या कहा था किसी को मालूम नहीं। मैं संकेत करके छोड़ दे रहा हूं, ये कुछ दृश्य वैसे का ही है यहाँ पर। तो अब प्रकट करके मतलब जोर से आवाज में बोला जा रहा है कि तब तो गुरुजी हम फांसी पर चढ़ेंगे। गुरु, नहीं बच्चा मुझको चढ़ने दे। गोवर्धन दास, नहीं गुरुजी हम फांसी पड़ेंगे। गुरु, नहीं बच्चा हम इतना समझाया नहीं मानता, हम बूढ़े भयो हमको जाने दे। गोवर्धन दास, स्वर्ग जाने में बूढ़ा जवान क्या, आप तो सिद्ध हो, आपको गति अगति से क्या, मैं फांसी चढ़ूंगा। इस प्रकार दोनों हुज्जत करते हैं, मतलब हट करते हैं, जबरदस्ती करते हैं। सिपाही लोग परस्पर चकित होते हैं, क्योंकि सिपाहियों को भी समझ में नहीं आता है कि यहाँ पर क्या गेम चल रहा है, कैसा खेल हो रहा है। वो एक कह रहा है कि मैं जाऊंगा, दूसरा बोल रहा है कि मैं जाऊंगा। पहला सिपाही बोलता है, भाई यह क्या माजरा है, कुछ समझ नहीं पड़ता। दूसरा सिपाही, हम भी नहीं समझ सकते कि यह कैसा गबड़ा है। गबड़ा मतलब धुंध, यह कैसा धुंध है। राजा मंत्री कोतवाल आते हैं। अभी ये सब देख ही रहे हैं, तब तक राजा मंत्री और कोतवाल आते हैं। राजा, यह क्या गोलमाल है। पहला सिपाही, महाराज चेला कहता है मैं फांसी पड़ूंगा, गुरु कहता है मैं पड़ूंगा, कुछ मालूम नहीं पड़ता कि क्या बात है। राजा गुरु से, बाबा जी बोलो, काहे को आप फांसी चढ़ते हैं? गुरु, राजा इस समय ऐसी साइत है कि जो मरेगा सीधा बैकुंठ जाएगा। ये हमारे देश की सच्चाई है, जो जनता है उसकी सच्चाई ये पंक्ति प्रस्तुत कर रही है कि हर व्यक्ति आसानी से बैकुंठ जाने का प्रयास करता है और हमारी परंपरा रही है। इसीलिए देखेंगे आप गोदान में भी इस पे व्यंग किया गया है और इसमें इस प्रहसन में भी ये व्यंग किया गया है गुरु के माध्यम से। राजा से कह रहा है कि इस समय साइत मतलब मुहूर्त है, अच्छा मुहूर्त है कि इसमें जो मरेगा वो सीधे बैकुंठ जाएगा। मंत्री, तब तो हम ही फांसी चढ़ेंगे, क्योंकि मंत्री राजा से थोड़ा समझदार है, तो कहता है कि मैं ही चढ़ जाऊंगा इस पे, फांसी पे। गोवर्धन दास, हम हम हमको तो हुक्म है। अब अधिकार पूर्वक यहाँ पर गोवर्धन दास कह रहा है कि भाई मुझे हुई थी, मैं चढ़ूंगा। कोतवाल, हम लटकेंगे। अब कोतवाल के अंदर भी जान आ गई, वो भी बैकुंठ जाना चाहता है। बोलता है कि हमारे सबब तो दीवार गिरी। देखिए कैसे स्वीकार किया जा रहा है, क्यों? क्योंकि वो बैकुंठ जाना चाहता है, सस्ते में जाना चाहता है। राजा, चुप रहो सब लोग, राजा के आछत और कौन बैकुंठ जा सकता है, हमको फांसी चढ़ाओ जल्दी जल्दी। राजा सबको सबकी बोलती बंद करते हुए कहता है कि चुप रहो, हमारे रहते हुए कौन भला वैकुंठ जा सकता है। आछत मतलब जीवित रहते हुए, इस चीज को नोट कर लीजिए, आछत मतलब जीवित रहते हुए हम कौन जा सकता है, हमको फांसी चढ़ाओ और इसमें देर मत करो, नहीं तो मुहूर्त निकल जाएगा, जल्दी करो। इसके बाद गुरु क्या कह रहा है कि जहां न धर्म न बुद्धि नहीं नीत न सुजन समाज, ते ऐसे ही आपो ही न सह जैसे चौपट राज। और गुरु जी ने कहा कि जहां न धर्म है, न बुद्धि है, न नीति है, न सही विद्वानों का समाज है, वैसे ही लोग अपने आप ही अपना नाश कर लेते हैं, अपने को खत्म कर लेते हैं, जैसे चौपट राजा, यानी कि इस अंधेर नगरी का चौपट राजा था। ठीक है, इसके बाद क्या होता है, वो तैयार हो जाता है। राजा को लोग टिकठी पर खड़ा करते हैं। टिकठी मतलब मरने के बाद एक बनाया जाता है, सीढ़ी नुमा होता है। हालांकि यहाँ पर उसको फांसी का तख्त आप कह सकते हैं, फांसी का तख्त बनाया जाता है और उसी पे इसको खड़ा करते हैं और इसके बाद पटाक्षेप होता है, यानी कि यहीं पर यह प्रश्न खत्म हो जाता है। यानी कि राजा ही न्याय के लिए अपने को कुर्बान कर देता है, या फिर यूं कहें कि वैकुंठ में अपने तमाम बुरे कामों के करने के बावजूद भी स्वर्ग में जाने की इच्छा आ, उसके अंदर रहती है और इसके लिए वो फांसी पर भी चढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि ना उसे धर्म का ज्ञान है, ना उसके अंदर बुद्धि है, न नीति है, ना वो अच्छे लोगों के बीच में है, इसलिए उसका क्या है, नाश हो जाता है। इसलिए आपको ध्यान में रखना है कि आपका धर्म क्या है, आपकी बुद्धि कैसी होनी चाहिए, आपकी नीति कैसी होनी चाहिए, आपका ग्रुप कैसा होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से ये अंधेर नगरी पूरा यहाँ पर समाप्त होती है। मुझे पूरा उम्मीद है कि लाइन बाय लाइन इस प्रश्न का हमने पाठ किया कठिन शब्दों, तो इस तरीके से ये पूरा प्रश्न आपके दिलो दिमाग में बैठ गया होगा। आप सभी के कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।